हाय बच्चा लोग, कैसे हो आप सब यार? I know आप लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो, सुपर एक्साइटेड हो कहीं ना कहीं, और मैं भी हूं जी। मैं आपकी दोस्त आ चुकी हूं CS Navneet भारतीय लेके आप सबके संग पहला lecture company law paper number 2 CS executive का। मैं नहीं जानती कि आप लोग CS entrance में इसके बारे में कुछ पढ़ के आए हो या नहीं आए हो, पर मैं आपके लिए खुशखबरी लेके आई हूं। मैं बिल्कुल स्क्रैच से पढ़ाने वाली हूं। मैं ये नहीं मानने वाली हूं कि आपने एंट्रेंस में कुछ पढ़ा है। कह रहे हैं मैम हमने तो वैसे भी कुछ नहीं पढ़ा है, जय राम जी की, हम तो आ गए मजे मजे में क्लियर करके, और अब हमें समझ में नहीं आ रहा दिसंबर के लिए कैसे तैयारी की जाए। पहला टॉपिक, पहला चैप्टर आपकी स्टडी मटेरियल का, और ये रहे आपके नोट्स। मैं आपको एक और बात बता दूं, क्लास स्टार्ट होने से पहले आपको मिलेंगे बहुत सारे डीपीपी यानी डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस, एंड आपको वो क्वेश्चन जरूर से सबमिट करने हैं, आंसर सबमिट करने हैं। ये मिलेगा आपको pw की ऐप पर। तो इस चैप्टर के बाद आपको रिलेटेड क्वेश्चंस जो रहे हैं वो मिल जाएंगे मेरे हिसाब से। अब आपने कहा मैम इस चैप्टर का वेटेज बता दीजिए। इस चैप्टर का आराम से वेटेज, फर्स्ट चैप्टर का वेटेज 5 to 8 marks का है एंड एग्जाम के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर आप मुझसे पूछो कौन सी कैटेगरी का चैप्टर है तो ये ए ग्रेड का चैप्टर है, यानी एग्जाम में इसमें से मोस्टली क्वेश्चंस फंसते ही फंसते हैं, तो आप मिस नहीं कर सकते। एक और वजह से आप इसे मिस नहीं कर सकते, because this is the very introductory chapter, correct है। अगर आपको यही समझ में नहीं आया तो आपकी company law की ना नींव कमजोर रह जाएगी। तो उसी टॉपिक के संग मैं आपके संग स्टार्ट कर रही हूं। ऑफ कोर्स हमारा 100 नंबर का पेपर है, सब्जेक्टिव पेपर है एंड कंपनीज एक्ट 2013 की ये बात करता है। अगर मैं आपसे पूछूं what is the difference between act and law और हम क्या पढ़ने वाले हैं कहीं ना कहीं, मैं आपको साफ साफ बता दूं हम दोनों ही चीजें पढ़ने वाली हैं। Act is a very small part of the entire universe of law. You can say act is the subset of law, आप एक तरीके से कह सकते हैं। सुनिएगा, एक्ट कैसे बनता है? एक्ट बनता है, ये मैं थोड़ा क्विक ले रही हूं, रीजन ये एग्जाम के हिसाब से क्वेश्चन नहीं आएगा, बट अगर आप मेरे संग जुड़े हुए हैं तो आपको नॉलेज इन डेप्थ होनी चाहिए, ठीक है। लेक्चर लास्ट तक सुनिएगा, अच्छे से सुनिएगा। I understand comedy है, ये है, वो है, फन चीजें हैं, आपकी बेइज्जती होगी थोड़ी बहुत, परंतु मोस्ट इंपॉर्टेंटली बहुत सारी पढ़ाई होने वाली है and you can not miss on that. आप चाहते थे लेक्चर फ्री मिले, लेक्चर्स फ्री आ गए। आप चाहते थे दिसंबर अटेम्प्ट के लिए हो, दिसंबर अटेम्प्ट के लिए आ गए। आप न्यू कोर्स चाहते थे, न्यू कोर्स आ गया। आप डिटेल्ड चाहते थे सब कुछ, मैं डिटेल्ड क्लास लेके आई हूं। तो बस आपको एक कॉपी और पेन साथ में रखना है एंड जरूर से कुछ कुछ छोटी छोटी चीजें नोट करते रहना है। आपके नोट्स होंगे, मेरे नोट्स होंगे, तब जाके परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनने वाला है। करेक्ट है? आपने कहा मैम ठीक है हम तैयार हैं और मैं तैयार हूं। मुझे बताइएगा, आपने कहा मैम एक्ट और लॉ की आप कुछ बात कर रहे थे। यस, एक्ट बनता है जब सबसे पहले आपके बनते हैं पेपर्स, व्हाइट पेपर्स, ठीक है। एंड व्हाइट पेपर बनाती है कमिटी। कमेटी अपॉइंट करी जाती है बकायदा पार्लियामेंट के द्वारा, और कमेटी में वो लोग होते हैं जो चुनिंदा उस टॉपिक के बारे में बहुत डिटेल में जानते हैं। एग्जाम्पल, कंपनीज एक्ट को बनाने वाले जो चेयरमैन थे कमेटी के, वो हैं doctor J J Irani. He was the leading person in getting this Companies Act come into real world. आपने कहा ओके मैम, तो पार्लियामेंट में आपके सबसे पहले एक कमेटी बनाई जाती है। कमेटी वाले लोग व्हाइट पेपर तैयार करते हैं। वो एक्चुअल में व्हाइट नहीं होते, वो ब्लूप्रिंट होता है। वो व्हाइट पेपर्स प्रेजेंट किए जाते हैं in the parliament before the two houses, that is Lok Sabha and Rajya Sabha. And जब कहीं ना कहीं वो पेपर्स आपके अप्रूव हो जाते हैं, they are called as bill. और बिल जाके आगे जाके प्रेसिडेंट के द्वारा जब उसे असेंट मिलता है तो कहीं ना कहीं वो बन जाता है एक्ट। और देखिएगा, कंपनीज एक्ट 2013 को प्रेसिडेंट का ठप्पा लगा, प्रेसिडेंट का मोहर मिली ऑन 29 अगस्त। और अगले ही दिन गवर्नमेंट का ही अखबार होता है बेटा, ऑफिशियल गजेट। कह रहे हैं मैम हम तो ना अमर उजाला पढ़ते हैं, ना दैनिक जागरण पढ़ते हैं, ना टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ते हैं, हमें दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता। ऐसे ही ऑफिशियल गजेट भी एक अखबार होता है। कह रहे हैं अच्छा अच्छा मैम, ये गवर्नमेंट का अखबार होता है, गवर्नमेंट इसमें नोटिफिकेशंस छापती है। ये अगले दिन पूरा का पूरा एक्ट उसमें नोटिफाई किया गया 30 अगस्त 2013 को, एंड कहीं ना कहीं ये एप्लीकेबल हो गया। आपने कहा मैम कंपनीज एक्ट में टोटल कितने सेक्शंस हैं, मेरे संग रिपीट करेंगे, जल्दी से बोलेंगे। कह रहे हैं मैम क्या 470। कह रहे हैं मैम हिंदी हमारी ने कमजोर है, 470, 470 सेक्शंस हैं कंपनीज एक्ट में टोटल मिला के। कह रहे हाँ भैया मैडम ये सारे हमें पढ़ने हैं क्या अभी? अरे नहीं यार चिल करो, मेन मेन चीजें करनी है, 470 सेक्शन नहीं करने। ये 470 सेक्शंस डिवाइडेड हैं into 29 chapters and 7 schedules. Schedules attached हैं पीछे बहुत सारे। CSR का एक स्केड्यूल है, स्केड्यूल 7। हमारा अकाउंट्स बैलेंस शीट वगैरह सब कैसे बनेगी उसका स्केड्यूल है हमारे पास, स्केड्यूल 3। ऐसे करके स्केड्यूल्स है, 7 स्केड्यूल्स। सो साथ में रिपीट करेंगे मेरे, जल्दी से जल्दी से। कितने सेक्शंस? 470। कितने चैप्टर्स में डिवाइडेड? 29 चैप्टर्स। एंड कितने स्केड्यूल्स? 7 स्केड्यूल्स। आपने कहा मैम ये बात क्लियर है, हमें बेसिक बातें समझ में आ गई हैं, ठीक है।
अब सुनिएगा, एक्चुअली कंपनीज एक्ट आया क्यों, मैं इसके पीछे की एक मस्त स्टोरी सुना रही हूं, ठीक है, और ये स्टोरी आप चाहें तो वेरीफाई कर सकते हैं। क्या हुआ, 2016 के आसपास वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई, और हम इतने सालों से इतने अपने इकोनॉमिक्स में यही पढ़ते आ रहे हैं कि India is a developing country, remember, developed, developing and under developed country, so we consider ourselves to be developing country, right, हमेशा से। 2016 की रिपोर्ट में एक बात आई कि इंडिया में बिजनेसेस एस्टेब्लिश करना बहुत टाइम टेकिंग और बहुत मुश्किल काम है। ये बात कही गई वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के द्वारा, एंड और बहुत सारी चीजों की बात की गई जिसकी वजह से इंडिया की रैंकिंग आपकी डेवलपिंग कंट्री से उठ के अंडर डेवलप्ड में आ गई, और इस रिपोर्ट को ऑब्वियसली कहीं ज्यादा पब्लिसाइज नहीं किया गया। हाँ, अंडर डेवलप्ड में हम सबसे टॉप पे थे, सबसे ऊपर थे। तो जैसे ये रिपोर्ट आई, इंडिया में अलग अलग फील्ड्स में अलग अलग मेजर्स लिए गए, and one of the biggest changes that was taken was for Companies Act. Ji, India में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करना था। अगर कोई अपनी आज की डेट में कंपनी खोलना चाहता है, ठीक है, सुनिएगा मेरी बात को ध्यान से, अगर आपके एंड पे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट है ना बेटा, तो प्रैक्टिकली मान के चलिए विद इन 48 आवर्स कंपनी एस्टेब्लिश की जा सकती है। That's how quick things have become. और ये टाइम पहले, जब रिपोर्ट आने से पहले का टाइम था, तो एक कंपनी को एवरेज इंडिया में कंपनी खोलने में 45 डेज टू 60 डेज लगता था ऑन एन एवरेज, और हमने उसे घटा के कितना कर लिया है, 48 hours. Oh my God, that kind of miracle I am talking about, and that is why Companies Act बहुत बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसको सिर्फ इसलिए मत पढ़िए because एक सब्जेक्ट है, इसको सिर्फ इसलिए मत पढ़िए because हमें पास होना है, इसको इस नजर से पढ़िए कि आपको जाके कल को अपनी क्लाइंट्स के बहुत सारी कंपनीज खोलनी होंगी, इनकॉर्पोरेट करानी होंगी, उन्हें प्रैक्टिकली चलानी होंगी, और वो आप बच्चे लोग CS company secretary ही चलाते हैं। So do not forget this, you have to manage all of this. इसके लिए परफेक्ट नॉलेज होना मैंडेटरी है। आपने कहा मैम ठीक है, समझ गए हम बिल्कुल। अब मैम क्या स्टार्ट कराने जा रही हूं, मैं आपके स्टडी मटेरियल के हिसाब से फर्स्ट टॉपिक उठा रही हूं, ठीक है। मैं ये डॉक्ट्रिन्स पढ़ाना स्टार्ट कर रही हूं एंड डॉक्ट्रिन्स बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगी। कह रहे हैं मैम एग्जाम में इनके आने के चांसेस प्लस प्लस प्लस। अगर आप मेरा लेक्चर ध्यान से सुन रहे हो ना, तो आपको मैं बीच बीच में टॉपिक्स में बताती चलूंगी कि कौन से ग्रेड का आपका ये टॉपिक है, which means exam में आने के उनके चांसेस काफी हाई हैं, कम है, पर इसका मतलब ये नहीं है बिल्कुल नहीं आ सकते। तो मेरी किसी भी बात को ये मत सोचिएगा कि मैम ने कही है इंपॉर्टेंट कम है, आप सुन रहे हो पढ़ना ही नहीं है, सिलेबस में ही नहीं है। नहीं भाई मेरे, थोड़ा सा उसका पॉसिबिलिटी चांसेस कम है बस, और अदरवाइज पढ़ना है हमें सब कुछ, ठीक है। ऑलराइट, आपने कहा मैम स्टार्ट करो। डॉक्ट्रिन वर्ड का मतलब क्या होता है पहले तो आप हमें ये बताओ, और आपने ये टॉपिक डायरेक्टली क्यों स्टार्ट किया, कंपनी के बारे में और क्यों नहीं बता रही, इवेंचुअली बताऊंगी, पर क्योंकि ये टॉपिक आपके स्टडी में भी पहले दिया हुआ है, मैं आपको डिटेल्ड स्टडी करा रही हूं, इसलिए मैं आपके लिए ये लेके आई हूं, और कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। जिस टॉपिक में जिस मोमेंट में मेरे संग हो बस जुड़े रहना, ठीक है। आपने कहा मैम बताइए, डॉक्ट्रिन वर्ड का मतलब होता है लॉ। जैसे आप साइंस में पढ़ते हो तरह तरह के Newton law, law of gravity, पर एक बात सोचना, सोच के देखो, अगर लॉ में लॉ कहोगे तो अजीब नहीं लगेगा? तो इसलिए हम बोलते हैं वर्ड डॉक्ट्रिन। डॉक्ट्रिन वर्ड का मतलब सिंपल लॉ नहीं है, डॉक्ट्रिन वर्ड का मतलब है यूनिवर्सल लॉ, जो सालों सालों से चला आ रहा है। कह रहे हैं कितने सालों से, 200 सालों से। कह रहे ओ my God, सोचिएगा कितने कंपनीज एक्ट बदल गए। आपने की बहुत सारे मैम, कंपनीज एक्ट 2013 अभी आया, उससे पहले 1956 का एक्ट था, उससे पहले 1913 का एक्ट था, and so on and forth and so back and forth, right. So आपने कहा तब भी मैम ये वाली चीजें सेम चल रही हैं। यस, ये यूनिवर्सल लॉज हो चुके हैं बेटा। इसका मतलब ये हुआ चाहे लॉज कितने भी बदल जाएं, चाहे कुछ भी हो जाए, ये एज it is रहेंगे। आपने कहा ठीक है मैम, समझ गए आपकी बात को। आपने कहा ओके। अब इस अल्ट्रा वायर्स को मैं आपको समझाऊं उससे पहले आप मुझे दो बातें बताएंगे। क्या आपने एमओए वर्ड सुना है, पहली बात। क्या आपने एओए वर्ड सुना है, दूसरी बात। ठीक है, सोच के बताओ मुझे, दो वर्ड सुने। आपने कहा हाँ मैम हमें तो इसके फुल फॉर्म भी आते हैं, that is memorandum of association and articles of association. आपने कहा हाँ जी मैम बिल्कुल। आपका जो अल्ट्रा वायर्स है, ये बात ना लिखना मत एग्जाम में, आप अपने सेल्फ नोट करके लिख लो कॉपी में। कॉपी खोलो, जल्दी खोलो, शक्ल मत देखो मेरी, कह रहे अरे मैम को क्या पता चलेगा, खोलो जल्दी से, जल्दी खोलो, मैं घर में आके मारूंगी, मैं बता रही हूं। हाँ ठीक है, खोल ली, लिखिएगा सेल्फ नोट में। आपका ultra vires is dedicated to MOA. कई बार ये लोग बोलेंगे ऐसे कि अल्ट्रा वायर्स एमओए के लिए भी है, एओए के लिए भी है, कि साथ में ये वर्ड्स आ जाएंगे, बट मेनली इसका फोकस जो है वो आपका किसके लिए है, किसके लिए है, एमओए के लिए, मेमोरेंडम के लिए, ठीक है। और अगले जो दो डॉक्ट्रिन्स कराऊंगे, कंस्ट्रक्टिव नोटिस और इंडोर मैनेजमेंट, वो है एओए के लिए। आपने कहा मैम ठीक है समझाओ।
यार सुनना, मस्त लैंडमार्क केस स्टडी बताऊंगी और अल्ट्रा वायर्स वर्ड का पहले मतलब समझो। कह रहे अल्ट्रा प्रो, नहीं यार ये वो नहीं है। अल्ट्रा वायर वर्ड का मतलब है, अल्ट्रा मींस का मतलब है बियॉन्ड, वायर्स वर्ड का मतलब है पावर। अल्ट्रा वायर्स का कंबाइंड मीनिंग है बियॉन्ड the power of. आपने कहा मैम ठीक है, किसके पावर की बात कर रहे हैं बाहर, किसके किसके औकात के बाहर की बात कर रहे हैं? आप बात कर रहे हो तीन चीजों के औकात की बाहर की। कह रहे हैं मैम क्या क्या, सुनना। पहला एक्ट, एक्ट मतलब कंपनीज एक्ट के बाहर जाने की कोशिश कर रहे हो। ओ my God, आप इस औकात में है ही नहीं। कंपनीज एक्ट का ब्रीच तो तौबा तौबा है, आप उसको तोड़ नहीं सकते। You cannot do something which the Companies Act does not allow, it shall be considered as ultra vires. कह रहे हैं मैम एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल सुनना। आप प्राइवेट कंपनी में मिनिमम 2 लोग रखते हो, पब्लिक कंपनी में मिनिमम 7 लोग रखते हैं। आपने कहा हाँ मैम। हम कह रहे हैं हम तो भैया प्राइवेट में 2 से कम रखेंगे और पब्लिक में 7 से कम रखेंगे। चचे आप कर ही नहीं सकते ये, क्यों? कह रहे मैडम कंपनीज एक्ट में लिखा है मिनिमम इतने लोग चाहिए, तो कैसे कर लोगे इससे कम? भाई नहीं कर सकते आप इससे कम यार, you need to have minimum इतने लोग, नहीं तो कंपनीज एक्ट का ब्रीच है। तो आपने कहा मैम अल्ट्रा वायर्स का पहला मीनिंग हुआ beyond the power of the act. साथ में रिपीट करेंगे मेरे, beyond the power of the act. Yes my dear. Second मेरी बात सुनिएगा, आपने कहा मैम अच्छा और किसके बियॉन्ड, या फिर आप जाने की कोशिश कर रहे हो अपने मेमोरेंडम के बाहर। You are trying to do something, you are trying to breach your MOA. मैं आपको ना एक मस्त एग्जांपल देती हूं। MOA ना आपका memorandum of association is just like your basic details. जैसे आपके बारे में अगर कोई अनजान आदमी पूछे तो आप अपने बारे में क्या क्या बताओगे? आपने कहा मैं अपना नाम बताएंगे, अपना एड्रेस बता देंगे कि यहाँ यहाँ रहते हैं, उस शहर को बिलोंग करते हैं, ऐसे करके, है ना। आप अपना ऑब्जेक्ट बता दोगे, जिंदगी में क्या चल रहा है, CS कर रहे हैं मैडम, इस लेवल पे है मैडम, ऐसे करके ये बता दोगे। और थोड़ा बहुत ज्यादा घुसोगे मैटर में तो पैसे बता दोगे, कितनी कैपिटल है आपके पास, घर जायदाद कितना है, क्या है, एंड यही सब, करेक्ट है, यही बताओगे ना। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन भी तो एग्जैक्टली यही बताता है। सोच के देखो आप, कह रहे हैं हाँ ma'am, name clause, object clause, registered office clause, liability clause, capital clause, subscription clause और ओपीसी में एक नॉमिनी क्लॉज। सो एग्जैक्टली आपके बेसिक कंपनी का नाम, उसका एड्रेस, उसके ऑब्जेक्ट्स, उसकी कैपिटल आपको एमओए से तो पता चलती है। तो आप सोच के देखना, आप एमओए के बियॉन्ड कैसे जाने की कोशिश कर सकते हो यार। कह रहे हैं मैं मतलब एग्जाम्पल दो, मान लो तुम्हारी कंपनी का नाम है CS चचा प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, आपने कहा मैम ठीक है, CS चचा प्राइवेट लिमिटेड हमारी कंपनी का नाम है।
आप किसी को झूठी मूठी में CS मामा प्राइवेट लिमिटेड तो नहीं बता सकते ना। कह रहे मैं वैसे कैसे, अगर हमारा नाम रोहित है तो नाम तो रोहित ही रहेगा ना, है कि नहीं है? और मैम मान लीजिए हमारा नाम अली है तो हमारा नाम फिर अली ही रहेगा, हम किसी और को जाके कुछ और तो ही ना बता सकते हैं। बिल्कुल सही बात। आप सोच के देखिए, how can you change your name, how can you tell somebody some different name कि नहीं है तो ये पर हम बता ये रहे हैं, इजंट it झूठ? ये साफ साफ अल्ट्रा वायर्स है। आपने कहा अच्छा, अल्ट्रा वायर्स का मतलब हुआ ए से एक्ट, एक्ट के बाद, एम से मेमोरेंडम के बाहर, और तीसरा सुनिएगा जो स्पेसिफिकली इन्होंने कहा मेमोरेंडम में भी ऑब्जेक्ट क्लॉज के बाहर, because ना नाम बताना, देखो नाम में कोई गलती नॉर्मली करता नहीं है, एड्रेस कहां का है उसमें कोई गलती होती नहीं है, गलती पता है कहां होती है? ऑब्जेक्ट क्लॉज में। कह रहे मैम हमें नहीं समझ में आ रहा बिल्कुल भी, क्या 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 कह रही हो, ऑब्जेक्ट क्लॉज के बाहर चले गए मतलब what do you mean, what do you mean? Example सुनना, अगर आज आपकी कंपनी रेस्टोरेंट है, आपने कहा ठीक है, और आपने अपने ऑब्जेक्ट्स में लिखा हुआ है कि हम इडली देते हैं, सांभर देते हैं, डोसा देते हैं, आइए फिल्टर कॉफी देते हैं, साउथ इंडियन रेस्टोरेंट आपका, आपने कहा ओके। अब इस ये ऑब्जेक्ट्स में लिखा है, ठीक है, कि आप ये खाना सर्व कर सकते हो। आप इसमें aerated drinks like cold drink, Frooti, ये सब चीजें दे सकते हो क्या? कह रहे हैं ये कैसे पता चलेगा? यही तो बात है, यही तो बात है। ऑब्जेक्ट क्लॉज से पता चलता है कि आप किस हद तक काम कर सकते हो। अगला एक और एग्जांपल देती हूं। आपकी मिठाई की दुकान है, कह रहे हैं मैम खाने पीने की शौकीन लगती है बहुत ज्यादा, ठीक है, आपकी मिठाई की दुकान है, आप बनाते हो तरह तरह की मिठाई, त्योहार आ रहा है, दिवाली आ रही है, खूब मिठाई बनेगी आपके यहाँ, राइट? कलाकंद बनेंगे, पेड़े बनेंगे, लड्डू बनेगा, रसमलाई बनेगी, रसगुल्ला बनेगा, कह रहे मैम मुंह में पानी भरेगा, बिल्कुल बिल्कुल सब होगा। सोच के बताना, क्या आप इसके साथ के जो रॉ मटेरियल है, चीनी, दूध, दही और जो भी डलता है, ठीक है, मुझे बनाना नहीं आता खाना, तो क्या वो भी आपके ऑब्जेक्ट्स में लिखा होना चाहिए कि हम ये भी अपने आप बना सकते हैं? सोच के बताइएगा। कह रहे मैम ये तो बड़ी डिफिकल्ट बात है, मतलब हम, यानी आप ये कह रही हो कि हम अपने ऑब्जेक्ट्स के बाहर नहीं काम कर सकते। एग्जैक्टली, आपका वो टॉपिक अल्ट्रा वायर्स माना जाएगा, वो कॉन्ट्रैक्ट अल्ट्रा वायर्स माना जाएगा। सो we have three things जिसके बियॉन्ड अगर आप चले गए तो it shall be considered as ultra vires, ठीक है। एंड शॉर्टकट कर लो चाहो तो, अमो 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 मो अमू। ए से एक्ट के बियॉन्ड, एम से मेमोरेंडम के बियॉन्ड, और खासकर तो आप जा रहे हो object clause of the memorandum के बियॉन्ड। आपने कहा मैम समझ गए, यानी अगर हम कंपनीज के एक्ट के बियॉन्ड, एमओए के बियॉन्ड, या आप कहीं ना कहीं ना ऑब्जेक्ट क्लॉज के बियॉन्ड गए, it shall be considered as ultra vires, ठीक है। और अल्ट्रा वायर्स में एओए के बियॉन्ड की कोई बात नहीं होती। एओए क्या है? इन हाउस रूल्स हैं, like with in the house है। एक और एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल बहुत सारे दिया करूंगी, सोचते रहना, बताते चलना। सपोज करो आपके घर में पूजा होती है, नमाज पढ़ा जाता है, प्रेयर होती है, जो भी होता है, ठीक है। Let's say आपके घर में ये रूल है कि आपको भी ये रोज करना है, ठीक, बट क्योंकि आप पढ़ाई में बहुत बिजी हो गए तो आपने पढ़ाई को ही अपना भगवान मान लिया और आप उस दिन पूजा करना भूल गए। आपने कहा हाँ मैम सही बात है, ऐसा हो जाता है, कभी कभी हम भूल भी जाते हैं ये सब करना, तो क्या हो जाएगा? कह रहे मैम कुछ नहीं होगा, घर वाले कहेंगे थोड़ा सा, बट फिर हम अगले दिन कर देंगे, बट ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। एग्जैक्टली एओए कंपनी के इन हाउस रूल्स है, अगर वो कभी थोड़े बहुत ब्रीच हो गए तो इतना फर्क नहीं पड़ेगा। उसे हम कहते ऐसे हैं अल्ट्रा वायर्स the AOA, but उसका कोई बहुत मीनिंग नहीं होता। मैं इवेंचुअली आपको ये कराती हूँ। ये लास्ट वाला टॉपिक आप देखो दिया हुआ है ना, अल्ट्रा वायर्स the AOA, ठीक है, तो इसका चलेगा, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। पहले वाले दो और मैंने ऑब्जेक्ट क्लॉज वाली बात करी, ये बिल्कुल नहीं चलेगा, करेक्ट है, ये अलाउड नहीं है आपको करना। आपने कहा मैम ठीक है समझ गए हम ये वाली बात तो ठीक है, आए एक बार देखते हैं। The powers of a company is derived from the law governing it. Section 6 of Companies Act expressly provides the provisions of Companies Act. नीचे आइएगा सीधे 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 सीधे, कहां गए कहां गए कहां गए कहां गए, अगले पैराग्राफ में। Any act done contrary or in excess of the scope of the activity of the Companies Act shall be considered as ultra vires. और कोई जने मिलके कंपनी के सारे मेंबर, सारे डायरेक्टर्स भी इसको ठीक नहीं कर सकते हैं। आपने कहा मैम ठीक है, अच्छा मान लीजिए अल्ट्रा वायर हो गया, मान लीजिए अल्ट्रा वायर अभी होगा, और मैं आपको इसके लैंडमार्क केस स्टडी पे लेके चलती हूं। सुनिएगा, लैंडमार्क केस स्टडी नाम याद करना बहुत आसान काम, बहुत ही आसान काम। ऐश्वर्या राय को जानते हो? कह रहे जानते हैं मैम, उसको सॉरी, उसको दफनाए आते हैं। कह रहे मैम मतलब ऐश को बरी कराते हैं। कह रहे अरे मैम ऐश बरी, ऐश बरी कराते हैं। ऐसे भी याद रख सकते हो, राख बनना है या बरी करना है, यही तो दो तरीके हैं यार मौत के। कह रहे अरे मैम एकदम इमोशनल हो गई, नाम याद कराना है, ऐशबरी ट्रेन की पटरी, railway carriage company limited versus mister Ritchie. और रिची को आप अभी देखिएगा कैसे पुअर हो जाएगा ये आदमी। कह रहे मैम क्या हो क्या गया, सुनिएगा। ऐशबरी रेलवे कैरेज जो कंपनी थी, बहुत पुराना केस है, इनका मेन बिजनेस नाम से ही समझ में आ रहा है, ये रेलवे कैरेज बनाते थे, रेलवे वैगन्स। वैगन समझते हैं जिसे आप बोगी कहते हो, डब्बा, डब्बा हमारा चला गया, that's called as in English wagon, ठीक है, बनाते थे। रेलवे लाइंस कंस्ट्रक्ट करते थे, साथ में मेटल मिनरल्स माइनिंग का काम करते थे। ये सब इनके ऑब्जेक्ट में लिखा हुआ था। और एक वर्ड लिखा हुआ था जनरल कॉन्ट्रैक्टर। आप देखिएगा नीचे से थर्ड लाइन में आपको दिख जाएगा, as according to him the words general contractor लिखा था। क्या वर्ड लिखा था? General contractor. अब इन्होंने क्या सोची, समझना, डायरेक्टर ने क्या सोची, कह रहे हैं जनरल कॉन्ट्रैक्टर लिखा है ऑब्जेक्ट में, जनरल मतलब कुछ भी जनरल, कुछ भी धंधा कर लो, किसी को पता नहीं चलेगा। जनरल कॉन्ट्रैक्टर का मीनिंग आप बताना किससे एसोसिएटेड होना चाहिए था, सोच के बताओ। पहला आपका जो ऑप्शन है वो वैगन्स रेलवे बनाते हैं, दूसरा रेलवे लाइन कंस्ट्रक्ट करते हैं, तीसरा मेटल एंड माइनिंग का काम करते हैं। सोच के बताना जनरल कॉन्ट्रैक्टर इन्हीं तीनों से रिलेटेड नहीं होता क्या? आपने कहा हाँ मैम इन्हीं से रिलेटेड होता, बिल्कुल इन्हीं से रिलेटेड होता। इसके अलावा तो आप और क्या सोच सकते हो? जनरल का मतलब क्या है, रेस्टोरेंट खोल लेंगे ये कि ट्रेन की पटरी के संग संग मिठाई भी बिक रही है, मिठाइयां लगा दी है, पॉसिबल नहीं है ना यार। आपने कहा हाँ मैम बिल्कुल सही बात है। तो फिर तो the point is, इन्होंने क्या जनरल कॉन्ट्रैक्टर का मीनिंग कुछ और ले लिया। सुनना, रिची जो भाई साहब थे वो बेल्जियम में रहते थे और वो फाइनेंस का धंधा करते थे। किस चीज का धंधा करते थे? फाइनेंस का, लाइक जैसे बैंक्स वैसा धंधा। ऐशवरी ने उनके संग मिलके फाइनेंस का बिजनेस स्टार्ट कर दिया और रिची से बहुत बड़ा लोन ले लिया, बहुत बड़ा लोन रिची ने दे दिया। उन्होंने कहा कैसे अलाउड है आपके ऑब्जेक्ट्स में? कंपनी कह रही बिल्कुल अलाउड है जी सर, देखो जनरल कॉन्ट्रैक्टर वर्ड लिखा है, जनरल का मतलब तो कुछ भी होता है, जनरल कर लेते हैं। रिची ने कहा वेरी गुड वेरी गुड कर लो। दोनों ने फाइनेंस का धंधा स्टार्ट कर दिया। थोड़े समय बाद ऐशवरी के पास पैसे नहीं रहे लौटाने के लिए। रिची ने कहा पैसे दे, उसने कहा नहीं है। रिची ने कहा चल कोर्ट चल, ऐशवरी ने कहा चलो। To the utter surprise of Ritchie, The court said, dude, this is ultra vires. Richie said, okay bro, that's okay, but give me my money back, because जो भी है कंपनी का फॉल्ट है। To more utter surprise, listen to my words carefully. The court said, buddy, या तुम दोनों गलत हो। क्या दोनों गलत है? कह रहे हैं आपका मैच तो ड्रॉ है, ये कोई बात ही नहीं है। कह रहे हैं यार ये कब से होने लगा कोर्ट में कि कोई तो सही कोई तो गलत होगा ना यार, ऐसा कैसे हो सकता है? The court said, listen, ultra vires हो गया है, which means you have crossed the powers of MOA. Second, such contracts are void, they are not correct from any angle, कोई पार्टी सही नहीं है। थर्ड, कहीं ना कहीं कंपनी ने तो अपने MOA के बियॉन्ड काम किया ही है, आउटसाइडर जो रिची है उसने भी किया है। पूछो क्यों, पूछो क्यों? क्योंकि अगर क्यों नहीं पूछोगे ना और याद करते रहोगे बच्चों तो लॉ नहीं समझ में आएगी। आपने कहा मैम क्यों, चिल्ला के पूछो क्यों, जोर से पूछो क्यों, क्योंकि MOA and AOA both are public documents and they are available for you to read and understand. आपने क्यों नहीं पढ़ा MOA? कह रहे मैम पढ़ा था, हमें जनरल कॉन्ट्रैक्टर वर्ड। अरे तो आप भी तो सोच के देखिए, ये तो लॉजिक है, कॉमन सेंस है कि अगर जनरल कॉन्ट्रैक्टर वर्ड लिखा हुआ है तो आप उसको ऐसे कुछ भी मीनिंग नहीं दे सकते। You can not give any kind of meaning to that and therefore neither Richie is correct nor the company is correct. आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, कह रहे मैम ऐसे तो फ्रॉड हो सकता है, ऐसे तो कंपनी कुछ भी कर ले, कंपनी अपने ऑब्जेक्ट के बियॉन्ड चले जाए तो फिर आउटसाइडर तो कभी जीतेगा ही नहीं, ऐसे तो कंपनी का भला हो जाएगा। मेरी बातें दो ध्यान से सुनिएगा, अगली दो बता रही हूं और अपने कान खड़े कर लीजिए। पहली बात, आपकी सोच बिल्कुल सही है और अगर आप यहां तक सोच पाए हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप सही ट्रैक पे हैं, सही रेलवे लाइन डालना है, ठीक है। सुनिएगा, अगर कहीं ना कहीं कंपनी ये करना चाहे तो कर सकती है। डूड, लॉ कह रहा है, कोर्ट साफ साफ कह रहा है, it is the responsibility of the outsider to make sure वो MOA पढ़ ले अच्छे से। अगर MOA नहीं पढ़ा उसने तो उसके लिए दिक्कत होगी। और अभी तो मैं अल्ट्रा वायर्स पढ़ा रही हूं, अभी मैं बात MOA की कर रही हूं, ठीक है। नेक्स्ट टू उसमें AOA की बात करूंगी। आपने कहा ठीक है मैम, तो MOA पढ़ो एंड समझो, it's your responsibility. Second, मेरी बात सुनिएगा, I agree to you, कोर्ट ने कहा, कह रहे मैम कंपनी ऐसे फ्रॉड करेगी, सुनिएगा, कोर्ट ने कहा ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, हाँ वॉइड है। अगर इसकी रेटिफिकेशन की बात करें, क्या सारे शेयर होल्डर्स मिलकर इसको सही कर सकते हैं, रेटिफाई कर सकते हैं? नहीं। सारे डायरेक्टर्स मिलकर कर सकते हैं? नहीं। This contract is void ab initio, यानी ये बिगिनिंग से वॉइड है और लास्ट तक वॉइड रहेगा, इसको कोई भी रेक्टिफाई नहीं कर सकता है। आपने कहा मैम मान लीजिए कुछ और कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते आप। बट ऐसे में ना, और हाँ और सुनना, अगर मान लो कोई असेट्स बना लिए हैं, किसने, कंपनी ने असेट्स बना लिए हैं अपने कोई, वो असेट्स भी कंपनी के ही रहेंगे, कंपनी का उनका ऊपर अधिकार रहेगा, ये भी सुन लीजिएगा। The assets will belong to the company. But then comes Indian Contract Act, and Indian Contract Act की थोड़ी सी हेल्प से, कंपनी लॉ ने तो दरवाजा बंद कर दिया, राइट, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की थोड़ी सी हेल्प से इतना बस हो जाता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट आगे तो देखो फॉरवर्ड नहीं हो सकता, आगे तो नहीं बढ़ सकता, पीछे हो सकता है, पीछे जा सकता है, और जो आपने पैसे वगैरह लिए हैं वो आपको वापस करने पड़ेंगे। इनफैक्ट डायरेक्टर्स वगैरह अगर पर्सनली लायबल है, उन्होंने फ्रॉड किया है, तो उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड हो जाएगी, जिन्होंने भी फ्रॉड किया है ये करने में। ये खास बात है। आपने कहा okay ma'am. The term general contractor was interpreted to indicate as the making generally of the contracts which are related to mechanical engineers. आप जनरल में कुछ भी नहीं ले सकते हो इस तरीके से, right? Am I clear about it? So contract कैसा हो गया? Void ab initio. Can it be ratified? No ma'am. If the company has bought the assets, they will remain with the company. However, if the directors are held to be fraudulent and personally, responsible, they shall have the liability unlimited. Will the money be returned? Yes, किसी तरीके से वापस करेंगे, and not through Companies Act but through Indian Contract Act. उसका एक सेक्शन लग जाता है, तो उसमें हम डिटेल में नहीं जा रहे हैं, बट कंपनीज एक्ट दरवाजा बंद कर देता है। Got it everybody? आपने कहा मैम ठीक है, बिल्कुल समझ में आता है। एक और केस स्टडी है, आइए देखिएगा मेरे साथ, राइट। एक केस स्टडी और करते हैं, देखिएगा। ये आपका केस नाम नहीं याद करना, नाम तो एक ही याद करना है, Ashbury railway carriage versus Ritchie, जो है गए पुअर, ठीक है। सुनिएगा, A Lakshman Swami Mudaliar versus LIC का केस है, ठीक है, 1963 का। Upheld the doctrine of ultra vires, उन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रा वायर्स के सपोर्ट में कहा, क्या कहा? In this case the directors of the company were authorized to make payments towards any charitable object or for any general or public object. In accordance with shareholders resolution, the directors paid rupees 2 lakh. Imagine, in 1963, oh my God, that's a huge amount for charity. They paid to a trust formed for the purpose of promoting some technical and business knowledge. The company's business having been taken over by LIC, it had no business left of its own. The Supreme Court said that the payment was ultra vires the company. Directors cannot spend the company's money on any charitable or general objects. They could only spend for the promotion of only such charitable objects as it would be useful for the attainment of company's own object. ऐसे चैरिटी में चैरिटी दो जिससे तुम्हारा खुद भला हो, कर भला हो भला, ऐसे नहीं कि कुछ भी रैंडम चैरिटी में आपने दे दिया। So that is what they said. Simple बात है, चैरिटी भी ऐसे ऑब्जेक्ट्स के लिए जाए जो आपके ऑब्जेक्ट से मैच करता हो, अदरवाइज उसे अल्ट्रा वायर्स डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो यहां पे हमारी अल्ट्रा वायर्स की बात होती है। अल्ट्रा वायर्स में एक और वर्ड मैं आपको सिखाने जा रही हूं, ठीक है, एंड ये देखिएगा, इस वाले सेंटेंसेस में आइएगा कि कोई चीज अल्ट्रा वायर्स है या नहीं है। ये स्लाइड ना लाइक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान से सुनेगा। कोई चीज अल्ट्रा वायर्स है या नहीं है, ये हमें कैसे कैसे पता चलेगा? देखिए, if a transaction entered into by a company falls within the objects, it is of course not ultra vires and hence not void. अगर ऑब्जेक्ट्स के विदिन दिख रहा है बहुत आसानी से तो ऑब्वियसली वो वॉइड नहीं है, अल्ट्रा वायर्स नहीं है। If a transaction is outside the capacity of the company, then it is ultra vires. If a transaction is in excess or abuse of the company's power, it is still ultra vires. Am I making clear about it? It's a simple thing. आपके अगर ऑब्जेक्ट्स के अंदर है, it is not ultra vires. Objects के बाहर है तो वो ऑब्वियसली आपका अल्ट्रा वायर्स है, ठीक है। ये बात मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गई होगी, ठीक है, that's it. ये कुछ पावर्स हैं जिसमें इन्होंने कहा है कि the following powers are not considered as implied, यानी आप इसे अज्यूम नहीं कर सकते कि अगर ऑब्जेक्ट में लिखा हुआ नहीं है तो ये है, ऐसा नहीं है। ये क्लियरली आपके ऑब्जेक्ट्स में लिखी हुई होनी चाहिए। आपने कहा मैम एग्जाम्पल, आप किसी का बिजनेस एक्वायर अगर करने जा रहे हो तो वो लिखा हुआ होना चाहिए। आप किसी के संग पार्टनरशिप में आ रहे हो बिजनेस के बिहाफ पर, लिखा होना चाहिए। बैंक का अकाउंट खोल रहे हो, लोन ले रहे हो, लोन दे रहे हो, इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट्स ले रहे हो, कोई प्रकार के गिफ्ट्स चैरिटीज दे रहे हो या ले रहे हो, ये सब कुछ लिखा हुआ होना चाहिए। Not a very important topic, but आप एक जरूर से इसकी रीडिंग कर सकते हो, ठीक है, क्लियर है? एंड प्लीज हल्का हल्का सा ये बीच में एक एक सेकंड के लिए शायद कभी थोड़ा सा ब्लर हो जाता होगा, I am sorry for that, there is some issue in camera and वो कभी होने लगता है और कभी नहीं होता है। सो I think वो नहीं आपको इफेक्ट करेगा, I hope so. So please do not जज on that basis, right? It's my request to all of you, ठीक है। ये मैंने आपको समझाई दिया, शेयर होल्डर्स वगैरह को जो भी उन्होंने पैसे दिए हैं उन्हें वापस मिलने चाहिए, ठीक है। वॉइड अब इनिशियो हो जाएगा, इंजंक्शन ला सकते हैं, यानी इंजंक्शन वर्ड का मतलब हुआ अगर पहले से दिख रहा है कि ओए अल्ट्रा वायर्स करने वाले हो तो रोक लेंगे आपका हाथ पकड़ के कि यार मत करो इस काम को, ठीक है। पर्सनल लायबिलिटी मैंने आपको समझाया ही कि डायरेक्टर्स की पर्सनल लायबिलिटी आ जाती है अगर वो फ्रॉड में पकड़े जाएं तो, ठीक है। और प्रॉपर्टी मैंने आपको बता दिया, लिखा हुआ है साफ साफ, where a company's money has been used ultra vires to acquire some property, the company's right over such property is held secure and the company will have the right to protect that particular property. तो वो अल्ट्रा वायर्स में उसको बिलोंग करती है कहीं ना कहीं। आपने कहा मैम ठीक है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट आइएगा exceptions to the doctrines of ultra vires पर एक्ट। ये अच्छा ठीक है, ये मैं आपको अलग से समझाती हूँ, इसको आप छोड़िए अभी इस टाइम पे, ठीक है। पहले आप मुझे ये बताइए अल्ट्रा वायर समझ में आया ना? कह रहे हैं आ गया मैम, एकदम समझ में आ गया, मस्त हो गए एकदम समझ में। ओके सुनिएगा, there is another word which is called as ultra vires the AOA। आपने कहा अल्ट्रा वायर्स the AOA, दिखाती हूं मैं आपको, रुको। आपने कहा मैम बताओ, देखो एक वर्ड हो गया आपका अल्ट्रा वायर्स, आपने कहा मैम ठीक है। हाउएवर इसके ना दो एक्सेप्शंस हैं। आपने कहा मैम क्या क्या? एक हो गया अल्ट्रा वायर्स the AOA, या आप इसको एक और वर्ड से कह सकते हो इंट्रा वायर्स, ठीक है। मुझे मेरी खराब हैंडराइटिंग के लिए माफ करिएगा, ठीक है। एंड दूसरा है ultra vires the directors, it is also called as intra vires.
ये दो एक्सेप्शंस में आते हैं आपके, ये देखिएगा। आपने कहा मैम एक्सेप्शंस का मतलब क्या हुआ? अगर ये होता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने कहा मैम अच्छा, यानी कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं, that means अगर आप बियॉन्ड the MOA जा रहे हैं that's a problem. आप अगर बियॉन्ड the AOA जा रहे हैं that's not a problem. अगर आप इन हाउस रूल्स तोड़ते हैं it is called as intra vires. Intra vires का मतलब हुआ इंट्रा, अल्ट्रा था बियॉन्ड, इंट्रा है विदीन, इंट्रा है विदीन। या डायरेक्टर्स को कुछ प्रॉब्लम सॉरी परमिशंस दी हुई हैं और वो अपनी पावर्स को थोड़ा सा क्रॉस करते हैं। बट इसकी एक खास बात है, आप इन दोनों में भले ही एओए के बियॉन्ड गए, आप भले ही डायरेक्टर्स के बियॉन्ड गए, यानी उनकी पावर्स के बियॉन्ड गए, बट आप विदीन एमओए हो, आपने एमओए का ब्रीच नहीं किया है। तो आपने कहा मैम फिर इसका क्या सॉल्यूशन है? इसका सॉल्यूशन ये है, it both of these things can be ratified by shareholders, या एओए को हम ऑल्टर कर दें। इसको आप कहीं ना कहीं आराम से रेटिफाई कर सकते हो। रेटिफाई का मतलब है करेक्ट कर सकते हो, और इतनी कोई हाई तौबा की बात नहीं है। यानी अगर आपने एओए का बाई चांस कोई रूल तोड़ दिया है that can be ratified. आपने अगर डायरेक्टर्स की पावर के बियॉन्ड चले गए हैं so that can be ratified. आपने कहा मैम अगर एक एग्जाम्पल दे देती तो हमें समझ में आ जाता, और मैं आपको बताऊं, मैं एग्जाम्पल आपको टहलाने वाले एग्जाम्पल नहीं देती, मैं बकायदा एग्जाम का क्वेश्चन आपको कराने जा रही हूं जो एग्जाम में आता है जिस टाइप का क्वेश्चन। आपने कहा मैम बताओ जी हम रेडी हूं क्वेश्चन के लिए। सुनिएगा क्या हुआ, एमओए में लिखा हुआ है ऑब्जेक्ट्स में कि कंपनी अपने ऑब्जेक्ट्स पूरे करने के लिए लोन ले सकती है, डिबेंचर्स इशू कर सकती है, डिपॉजिट्स ले सकती है, ऐसे करके लिखा हुआ है, ये बात लिखी है, ठीक है। हाउएवर एओए में इन्होंने एक बात लिख दी कि अगर आप ध्यान से सुनिएगा, 60% of paid up capital plus free reserves का लोन लेते हो, अगर आप इतने तक का लेते हो लेट से, तो कहीं ना कहीं डायरेक्टर्स की परमिशन काफी है, डायरेक्टर्स ओनली। और अगर आप इससे ज्यादा लेते हो, इससे, क्या मैं सही लिख रही हूं, इससे ज्यादा लेते हो आप अगर, तो आपको साथ में शेयर होल्डर्स का भी रेजोल्यूशन चाहिए, उनके भी वोट्स चाहिए। सो यानी अगर आपने विद इन 60% तक लिया, ये एओए में लिखा है, तो डायरेक्टर्स के रेजोल्यूशन से काम चलेगा, उससे ज्यादा लोगे तो शेयर होल्डर्स भी चाहिए। और कंपनी के एमओए में लिख दिया है चचे लोन ले लो, ले लो, ले लो, ले लो, लोन ले लो। आपने कहा मैम सपोज करो कंपनी ने, डायरेक्टर्स ने मिलके कुछ कारणों की वजह से इन डायरेक्टर्स ने, चालू नहीं है ये, इनको इमरजेंसी थी, इन्होंने लोन ले लिया 60% से ज्यादा, पर शेयर होल्डरों से पूछना भूल गए। मेरा आपसे पहला सवाल, क्या ये अल्ट्रा वायर्स है the MOA? आपने कहा नहीं मैम बिल्कुल नहीं है, क्योंकि एमओए के तो ऑब्जेक्ट्स में लिखा ही हुआ है साफ साफ लोन ले सकते हैं। हाँ, अगर अल्ट्रा वायर्स प्रूफ करना है तो एमओए के ऑब्जेक्ट्स में ये बात नहीं लिखी होती। सपोज करो, ये देखो गायब कर रही हूं मैं आपके लिए, कह रहे हैं हाँ मैम, मान लो ये ऑब्जेक्ट में नहीं लिखा होता धत्तेरी की, फिर तो ये साफ साफ अल्ट्रा वायर हो जाता, परंतु क्योंकि उनके ऑब्जेक्ट्स में तो ये लिखा हुआ है, आप ले सकते हो लोन। बस एओए में हमने परसेंटेज फिक्स करे थे, इतने तक बीओडी, इससे ऊपर शेयर होल्डर से पूछेंगे। बीओडी को बिना शेयर होल्डर्स की परमिशन के फटाफट से ये काम करना पड़ गया, तो उन्होंने कर दिया, बाद में रेटिफाई करा लेंगे यार, उसमें क्या दिक्कत की बात हो गई। कह रहे हैं मैम क्यों? Because ये क्या हुआ, ये हुआ आपका intra vires, ultra vires the director, यानी कौन अपनी औकात के बाहर चला गया। आपने कहा मैम डायरेक्टर चले गए, क्या उन्हें औकात में लाया जा सकता है? हाँ। शेयर होल्डर्स से बाद में रेटिफिकेशन करवा लें? हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपसे बहुत बड़ी चीज ब्रीच नहीं हुई है, एमओए। आपने अगर अपनी थोड़ी सी पावर बियॉन्ड कर ली या एओए के बियॉन्ड चले गए तो ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने कहा मैम समझ गए, बिल्कुल डिटेल में समझ में आ गया है। अगर मैं कुछ क्विक सवाल यहाँ पे आपसे पूछ लूं तो क्या आप मुझे जवाब दे पाओगे? आपने कहा मैम बिल्कुल देने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल जी। फर्स्ट what is, अरे बहुत मोटा पेन हो गया, what is ultra vires? Ultra vires क्या चीज है? आपने कहा मैम अल्ट्रा वायर्स का मतलब है beyond the power of, beyond what? कह रहे हैं मैम बियॉन्ड अमोह। अमोह में कौन कौन? एक्ट, एमओए या उसके ऑब्जेक्ट्स। थर्ड, इस चीज के इफेक्ट्स क्या होते हैं? सबसे पहले तो छूटते ही ये वॉइड अब इनिशियो है, कोई भी इसे रेटिफाई नहीं कर सकता। प्रॉपर्टी कंपनी को बिलोंग करेगी, आउटसाइडर भी लायबल है, कोर्ट में कोई नहीं जीतेगा, बस इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के हिसाब से पैसे लौटा दिए जाएंगे, आगे नहीं बढ़ने दिया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट में, बट पीछे वापस ओरिजिनल पोजीशन रिस्टोर कर देंगे। लैंडमार्क केस स्टडी, अगर एग्जाम में लिखने के लिए आई लैंडमार्क केस स्टडी, ऐश बरी, छुक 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 ट्रेन की पटरी, रेलवे कैरेज वर्सेस अमीर आदमी जो गरीब हो गए वर्सेस रिची। नेक्स्ट मैंने आपको बताया what do you mean by intra vires. It means या तो हम एओए के बियॉन्ड जा रहे हैं या हम डायरेक्टर्स के बियॉन्ड जा रहे हैं। That is not a problem because MOA तो जस्टिफाइड है और इसको रेटिफाई किया जा सकता है। ठीक है, ये एक क्विक समरी है आपके लिए, ठीक है, जो हमने सवालों के जवाब किए। We are good. और अगर आप कभी कभी ना नोट्स नहीं बना पा रहे हो, लेट्स देखो मेरा पर्सनल सजेशन यही रहता है कि आपको नोट्स बनाने चाहिए। ठीक है, हम जैसे जैसे ऑनलाइन पढ़ाई में जाते जा रहे हैं हम और आलसी होते जा रहे हैं, आप मानो या ना मानो। आप में से कितने बच्चे हैं जो अभी आराम से लेट के, एकदम लेट के पसर के पलंग पे कहीं ना कहीं बना रहे हैं। अगर मेरा बस चले ना और मैं ये कैमरा टेढ़ा कर पाती होती तो मैं भी लेट जाती, मैं तुम्हें सही बता रही हूँ, मैं भी लेट जाती, मैं पूरे सेटअप में ही लेट जाती, क्या बाहर में जाओ, लैपटॉप अपने सर पे रख लेती और मैं भी बना लेती। पर क्योंकि मेरे पास वो काम पॉसिबल नहीं है, हम टीचर्स ये कर नहीं सकते हैं, टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, एक दिन मैं भी करूंगी ऐसे। बट भाई मेरे, नोट्स बनाने में अपना ही मजा है और एग्जाम में अपने सामने हैंड रिटन नोट्स जो होते हैं ना वो बहुत फ्रूटफुल होते हैं। तो आपने स्टडी मटेरियल पढ़ना है, अपने हैंड से नोट्स बनाने हैं, ये क्वेश्चंस लिखने हैं और तब आगे बढ़िएगा। ठीक है, सॉर्टेड, डन है, मजा आ गया बिल्कुल करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, ये चेक कर लीजिए आप, चेक कर पढ़ ले। अगर कोई पॉइंट ऐसा नजर आ जाए जो मैंने नहीं पढ़ाया तो मैं पढ़ा दूंगी <laughs> और क्या होगा, नहीं मैंने आपको सब करा दिया। ठीक है, आप देखो जैसे लास्ट पॉइंट चेक करो, an act which is outside the authorities of the directors of the company but otherwise it is intra vires the company, it can be ratified by the shareholders. ठीक है, सो ये नोट्स आपके पास आई जाएंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है, राइट। यहां पे अल्ट्रा वायर्स खत्म हुआ हमारा। So we are good and now I am starting with you another topic, और ये दो टॉपिक ना मैं आपको साथ में कराऊंगी। ठीक है, doctrine of constructive notice and doctrine of indoor management. ठहरिए, देखिएगा, कह रहे मैम आपने स्लाइड्स, अरे यार ठहर जाया कर कभी, लैपटॉप भी ना, ठीक है, हाँ ठहर गए, सुने, अरे कभी कभी गुस्सा आ जाता है मेरे को ये सब टेक्नोलॉजी वाली चीजों पे। खैर आप आओ, आपने कहा मैम कंस्ट्रक्टिव नोटिस बाद में है और आप पहले करा रहे हो। यस, आप डाउट मत रखना, आप बस पढ़ते चलो, ठीक है। कंस्ट्रक्टिव नोटिस और इंडोर मैनेजमेंट ऐसे टॉपिक हैं जो दोनों साथ में ही समझ में आते हैं। आपने कहा मैम ठीक। बिफोर मूविंग ऑन मैं आपके भेजे में ना एक बात क्लियर करना चाहती हूँ। अल्ट्रा वायर्स ना यार is a topic which is dedicated to MOA, while constructive notice and indoor management are the topics which are related to AOA. अगर आपको समझने में, क्वेश्चन में पहचानने में ये दिक्कत आए कि यार ये अल्ट्रा वायर का क्वेश्चन है या कंस्ट्रक्टिव नोटिस का क्वेश्चन है, आप ये फिगर आउट कर लेना क्या MOA की वजह से दिक्कत आ रही है या AOA की वजह से। आप इंट्रा वायर्स टॉपिक अभी के लिए भूल जाओ, forget it, like it was not there, just forget it. आप फोकस करो मेरे संग नेक्स्ट डॉक्ट्रिन्स पे, नहीं तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा। आपने कहा मैम बताओ जी, कंस्ट्रक्टिव वर्ड का मतलब है कहीं ना कहीं अज्यूम्ड, और नोटिस का मतलब ऑब्वियसली आपकी नजर में है कोई चीज। Doctrine of constructive notice plays a vital role because MOA and AOA both are public documents. आपने कहा मैम बिल्कुल है public documents, and we assume that outsider को, जो बाहर का बंदा है, जो कंपनी के संग कॉन्ट्रैक्ट करने आया है, MOA तो पढ़ेगा ही पढ़ेगा, वरना अल्ट्रा वायर में जाएगा, ठीक है। उसने AOA पढ़ना है एंड उसने AOA समझना है। जी जी, उसने AOA पढ़ना है और उसने AOA समझना भी है। आपको खुद ही पढ़ना है और खुद ही समझना है। ये दो अजम्पशंस हम लेके चलते हैं। आपने कहा मैम इसकी कोई केस स्टडी है? आप चेक करिए, सबसे नीचे वाली इसकी केस स्टडी दी हुई है, कोटला वेंकटस्वामी वर्सेस सी राजामूर्ति। आपने कहा क्या नाम है मैम? साथ में बोलेंगे मेरे, कोटला वेंकटस्वामी वर्सेस सी राजामूर्ति। इसका सी गायब हो गया है, रामामूर्ति लिखा है सिर्फ, it's C Rajamurthy. आपने कहा मैम ठीक है, इस केस स्टडी में क्या हुआ बताओ। कंस्ट्रक्टिव नोटिस पढ़ा रही हूं, दो अजम्पशंस अपने दिमाग में ध्यान रखिएगा। आपने कहा मैम क्या क्या दो अजम्पशंस? पहला, आउटसाइडर ने MOA AOA पढ़ा है, yes read the MOA and AOA. Second, उसने MOA AOA सिर्फ पढ़ा नहीं है, उसने समझा भी है, he has understood also. मैं इसको कोटला वेंकटस्वामी में बढ़ने से पहले एक सिंपल एग्जाम्पल के संग बात करती हूं। आपने कहा मैम बताओ, हमारे आसपास का एग्जाम्पल दो। मुझे एक बात बताना, आप में से कितने लोगों ने फ्लिपकार्ट, अमेजॉन वगैरह से शॉपिंग करी हुई है? क्या सबने करी हुई है? कितनों ने डोमिनोज पिज्जा और पिज्जा हट से पिज्जा ऑर्डर करे हुए हैं? कह रहे हैं मैम करे हुए हैं? आप मुझे एक बात बताइएगा, अगर आज मान लीजिए कोई त्योहार है, आज दिवाली है, आज क्रिसमस है, आज न्यू ईयर है, और उसमें लिखा हुआ होता है साफ साफ पिज्जा डिलीवरी में कि यार 30 मिनट्स में पिज्जा आज डिलीवर नहीं कर पाएंगे, और आप अक्सर ये जो टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं ये पढ़ते नहीं हो। आप कहते हो हम तो स्पीड में हैं आज पिज्जा फटाफट ऑर्डर करने के, आप सीधे इस पर टिक लगा देते हो बिना पढ़े। वो लोग क्या अज्यूम करके चलते हैं? आपने कहा मैम वो तो यही अज्यूम करते हैं जैसे ही हमने टिक लगाया कि हमने I have read and understood the documents carefully, यही तो पढ़ते हो ना आप कहीं ना कहीं। आपने कहा हाँ मैम यही लिखा हुआ होता है और हम उस पर अग्री करते हैं। और मान लो उस दिन 30 मिनट्स में पिज्जा ना आ पाए, आप क्या उखाड़ लोगे? कह रहे हैं कुछ नहीं, पैसे देने पड़ेंगे हमें ऑब्वियसली, क्योंकि उन्होंने अपने टर्म्स एंड कंडीशंस में साफ साफ लिख दिया था कि for festivals, for Christmas, for Diwali 30 minutes और free pizza is not available and you should read it, and you did a tick, you put a tick on the same, and that proves कहीं ना कहीं कि आपने उस चीज के लिए अग्री किया है, है कि नहीं है। मैं आपको एक और एग्जाम्पल देती हूं। ठहरना, अरे ठहर जा यार, तू सबसे पहले दौड़ ले, ठहरो, रुको। मैम क्या हो गया? मैं आपके लिए कुछ लेने गई थी, ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा दुख है, आपको मैं दिखाती हूँ। कह रहे हैं ये क्या ले आई हूं मैम? मैं अपने घर से फटाफट आपके लिए मिक्सी ले आई हूं, और अगर मैंने आपको ये चला के यहाँ दिखा दी तो शायद ये मेरा सारा सिस्टम खराब हो जाए। कि ध्यान से देख लो, इतनी जोर से चलती है ना, इतनी जोर से चलती है, ऐसा लगता है आरी से कुछ काट रहे हैं, ऐसा लगता है बिल्कुल किसी ने ड्रिल मशीन चला दिया, इतनी तेज चलती है ये मशीन। इसे मैं रख देती हूँ, फिर मैं आपको समझाती हूँ इसके पीछे की कहानी। ये रियल कहानी है, मैं मजाक नहीं कर रही, सच्ची लाई हूँ। कह रहे हाँ मैम लाई तो हुआ। सुनना क्या हुआ, मैंने ये मशीन आज से 2 साल पहले फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करी। आपने कहा अच्छा मैम, क्या हुआ फिर? ये मेरी माताजी ने मंगाई थी। माताजी लोगों को तो आप जानते हो बड़े पोजेसिव होते हैं वो सब इन सब चीजों के बारे में, उन्हें बिल्कुल परफेक्ट चाहिए होती है। उन्होंने अपनी पुरानी मिक्सी, जो पिछली मिक्सी थी, 25 साल चलाई थी, 25 साल, ठीक है। कहती है जब तुम पैदा हुई थी तब ये मिक्सी आई थी, अब देखो खराब हो गई है। मैंने कहा इतने में तो मैं ही खराब हो गई हूँ, मिक्सी तो क्या बात है। खैर, तो उन्होंने कहा एक दुकान से जाके मिक्सी ले आते हैं। मैंने कहा मम्मी ये सब छोड़ो, टेम वेम नहीं है हम पे, ऑनलाइन ऑर्डर कर दूंगी। उन्होंने कहा देख लो, सोच लो। मैंने कहा अरे नहीं यार सब सही है, मैं मंगा देती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने एक बढ़िया सी मिक्सी चुनी, यही बढ़िया मिक्सी, और मैंने मंगा दी। मैंने कहा चिंता क्यों कर रही हूँ मम्मी, अगर कोई दिक्कत हुई आपको पसंद नहीं आई तो रिटर्न में डाल देंगे। उन्होंने कहा ठीक है। मिक्सी आई, मिक्सी इतनी तेज चलती है कि मिक्सी यहां रखो और गर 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 करते करते वो आपको आपके बर्तन भी उधर पहुंचा देगी। यानी आप धनिया पीस यहां रहे थे, आपको चटनी मिलेगी वहां पर, इतनी तेज चलती है। तो मेरी माता जी को तो बिल्कुल पसंद नहीं आई मिक्सी, उन्होंने कहा इसे वापस कर दो। मैंने भी बिल्कुल टशन में कहा, मैंने कि वापस कर देते हैं, ऐसी क्या दिक्कत हो गई। कह रहे मैम कुछ तो दिक्कत हो गई, अभी तक रखी है मेरे पे, मैं ही चला रही हूँ। कह रहे क्या हो गया मैम? मैंने उनके टर्म्स एंड कंडीशंस में ये नहीं पढ़ा, the mixie was not returnable, it was only returnable in case of damage. अगर आते ही कोई इसमें डैमेज निकले, टूटा हुआ पीस निकले तो, जो निकला नहीं था। ओह my God. और आपको मैं अपने बारे में एक मस्त बात बताऊं, मैं इतनी कर रही लड़ाकन हूं, इतनी कर रही, मैंने एक आध दिन पूरे बर्बाद करे हैं उनसे फोन कर करके फ्लिपकार्ट वालों से। मैंने कि देखो ये कोई तरीका नहीं है, ये कोई तमीज नहीं है, आपको वापस करनी चाहिए, आपने इसमें नो रिटर्न पॉलिसी क्यों लिखी है, ये कोई बात ही नहीं होती है। कह रहे हैं अरे मैडम ये लिखा हुआ है, आपने नहीं पढ़ा है तो इसमें गलती आपकी है। मैंने कहा नहीं पढ़ा तो था। कह रहे हैं अगर आपको समझ में भी नहीं आती है तो वो भी आप ही की दिक्कत है, और कह रहे हैं बहुत ज्यादा बड़ी दिक्कत है। मैंने कहा, और आज तक ये मशीन मेरे पास पड़ी है क्योंकि मुझसे गलती हो गई एंड कंस्ट्रक्टिव नोटिस फ्लिपकार्ट ने मुझ पे लगा दिया। ध्यान से सुनिएगा, कंस्ट्रक्टिव नोटिस मींस उनका जो एओए है कंपनी का, वो आपने एज एन आउटसाइडर पढ़ना चाहिए और समझना चाहिए। और अब इस टॉपिक को ना यहां से अल्ट्रा वायर से बिल्कुल दूर कर दीजिएगा। आप अल्ट्रा वायर में ये मान के चलिए हम एमओए के बियॉन्ड जा रहे हैं, आप कंस्ट्रक्टिव नोटिस में समझिएगा एओए की बात चल रही है, ठीक है। तो we take two assumptions and if any of the assumptions is breached, यानी आउटसाइडर उसे फॉलो नहीं करता, it is the fault of the, जल्दी बताना, it is the fault of the, with example समझाया मैंने आपको, नहीं तो मिक्सी सर पे दे मारूंगी, हाँ बता रही हूँ। It is the fault of the outsider, it is nobody's fault, company is not at fault. कह रहे हैं मैम फिर वही बात, कंपनी ऐसे तो चाहे तो फ्रॉड कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है। आपको मैं कराने जा रही हूं कोटला वेंकट स्वामी वर्सेस सी राजा मूर्ति का केस। Ready everybody? कह रहे हैं मैम रेडी रेडी। जो मेन पार्टी थी इसमें आउटसाइडर, वो अपना ट्रेन पकड़ के, मैं थोड़ा एग्जैजरेट कर रही हूँ, थोड़ा अपना ट्रेन पकड़ के अपना लुंगी पहन के आ रही थी अपना प्रॉपर्टी वगैरह देने लेने का काम करने के लिए कंपनी के संग। ओके, उन्होंने कहा कि कंपनी ने कहा कि एमओए पढ़ लीजिए, उन्होंने कहा हाँ पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे, पढ़ लिया। उन्होंने उन्हीं एओए के कागज में अपना इडली सांभर खोला और बना के खाने लगे। उन्होंने ना पढ़ा एओए। एओए में साफ साफ लिखा हुआ था that every contract shall be binding on the company. फिर से, every contract shall be binding on the company only if there are three signatures, two of the directors and the third of the company secretary.
फिर से, there were requirements of 3 signatures for any document to bind the company. Company तभी लायबल होगी उस कॉन्ट्रैक्ट में जब 3 सिग्नेचर्स होंगे, 2 डायरेक्टर्स के और एक CS के। आपने कहा ठीक है मैम। जो कॉन्ट्रैक्ट आया भाई साहब के पास, कोटला वेंकटस्वामी के पास, उस कॉन्ट्रैक्ट में सिर्फ 2 ही सिग्नेचर थे, एक डायरेक्टर का और एक CS का। ये बात कोटला वेंकटस्वामी ने नहीं पढ़ी। कंपनी को पैसा दिया, पैसा वैसा उनसे लेना था कंपनी से, कॉन्ट्रैक्ट में बिल्डिंग विल्डिंग जो भी बेचने का काम था, कंपनी ने बाद में जाके मना कर दिया। अभी कोटला को गुस्सा आया और वो उसको लेके गया court. The court said, did you read the AOA? He said, no, I did not. And if he would have said I have, have you understood the AOA? He did not. 3 signature चाहिए थे, आपके पास सिर्फ 2 ही सिग्नेचर थे। वो कॉन्ट्रैक्ट से कंपनी बाउंड नहीं हुई। Company was free, company was not responsible in any way for anything. आप सोच के देखो ना, सिंपल प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, पिज्जा वाला एग्जाम्पल, मिक्सी वाला, मिक्सर ग्राइंडर वाला एग्जाम्पल, एंड तीसरा ये कोटला वेंकटस्वामी वाला एग्जाम्पल। ओ my God, आपको पढ़ लेना चाहिए था, वरना कहीं ना कहीं लायबिलिटी किसकी हो जाएगी, आउटसाइडर की। यानी अगर मैं सिंपल भाषा में बात करूं, constructive notice works in favour of the company against the outsider. फिर से रिपीट कर रही हूं, constructive notice works in favour of the company against the outsider. तीसरी बार रिपीट कर रही हूं, constructive notice works in favour of the company against the outsider because there are 2 assumptions. पहला, एमओए एओए पढ़ा है, दूसरा एमओए एओए समझा है। इन दो कामों के अलावा आउटसाइडर का और कुछ भी नहीं बनता। आपने कहा ठीक है मैम, एंड इसलिए बार बार रिपीट कर रही हूं, यहां एओए का एंगल है, इसमें जबरदस्ती के लिए अल्ट्रा वायर्स मत घुसाइएगा। अल्ट्रा वायर्स साफ नजर आ जाएगा एमओए का ब्रीच हुआ है, और उस केस में दोनों कंपनी और आउटसाइडर कोई नहीं जीतेंगे। बट आपके कंस्ट्रक्टिव नोटिस में एओए की दिक्कत है, और सुनना दिक्कत भी कहां है, एओए जो लिखा है और जो कॉन्ट्रैक्ट होगा आउटसाइडर के संग, उन दोनों में वेरी हो रहा है, चीजें सेम नहीं है, और अगर सेम नहीं है तो ऑब्वियसली आउटसाइडर लायबल है। इसके ना पीछे एक कॉन्सेप्ट है, मैं आपको वो हल्का सा रेफर करती हूँ। आपने शायद ये शब्द सुने हो और शायद नहीं सुने हो, सुनिएगा।
It's a very popular word, in fact two words. It's called as caveat emptor. ये ना मैं एक्स्ट्रा बता रही हूं आपको, ठीक है। Caveat emptor means let the buyer be aware. और ये टॉपिक आपका EBCL में दिव्य सर कवर जरूर से करेंगे, बट उनको भी आप बता सको कि सर हमें तो आता है, आपके दिव्य ज्योति फैलाने से पहले हमने ये टॉपिक कहीं ना कहीं सुना है और हमें इसके बारे में पता है। आपके पास वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तो ग्रुप 1 में हम ग्रुप 2 की भी चीजें कर रहे हैं। यस, आपने कहा ma'am what do you mean by that? Let the buyer be aware का मतलब है जब आप कस्टमर बनके मार्केट में निकलते हो कुछ ना कुछ खरीदने के लिए, आपको खुद से पता होना चाहिए कि जल्दी बताओ कि सामान कैसा लेना है। अगर आपको धनिया और पुदीना पहचानने में डिफरेंस में समझ में दिक्कत आती है, इसमें सब्जी वाला रिस्पॉन्सिबल नहीं है। उसको पता है आपको पुदीना चाहिए, आप फिर भी अपनी पसंद से धनिया लेके जा रहे हो, सेलर लायबल नहीं है। उसने खराब फल ऊपर सजा के रखे हैं, काले काले से दिख रहे हैं, आप वो लेके जाते हो, ये बताने के लिए वो लायबल नहीं है कहीं ना कहीं। It's as simple as that. Caveat emptor, let the buyer be aware. हमने अपनी तरफ से हल्का सा नहीं बताया, बताया। डोमिनोज पिज्जा ने लिख दिया आज 30 मिनट्स में डिलीवरी नहीं होगी, मिक्सी वालों ने, फ्लिपकार्ट वालों ने लिख दिया रिफंड पॉलिसी नहीं है। आप पढ़ो नहीं पढ़ो, ये आपका प्रॉब्लम है। और इसका एक और तीसरा एग्जाम्पल, आपके दिल के करीबी एग्जाम्पल, रेडी? एग्जाम में CS के पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी होता है। आपने कहा होता है मैम, ये जो बिगनिंग के रूल्स होते हैं उसमें लिखा होता है। आपने कहा लिखा होता है? अगर आप ये ना पढ़ो और फर्स्ट क्वेश्चन ही अटेम्प्ट ना करके आओ, उसे ऑप्शन में छोड़ाओ, इंस्टीट्यूट वाले क्या कंसीडर करेंगे इस बात को? उन्होंने तो आपको कंस्ट्रक्टिव नोटिस दिया है, it is your duty to understand, to read it and to understand it. कह रहे हैं मैम अब समझ में आ गया कंस्ट्रक्टिव नोटिस, और कंस्ट्रक्टिव नोटिस टॉपिक यहाँ पे खत्म होता है। ये वर्ड्स सेल्फ नोट में लिख लीजिएगा, आपकी कॉपीज एक दिन मैं देखूंगी, ठीक है। कह रहे हैं मैम कब देखूंगी? जरूर से देखूंगी। उसमें ये वर्ड डाल दिया करो सेल्फ नोट, इसका मतलब है ये हमारे समझने के लिए है, ठीक है। मैं कहीं कहीं पे चुड़ैल बनवाऊंगी आपसे। चुड़ैल कह रहे हैं ये तो क्यूट लग रही है, हाँ छोटी चुड़ैल है। चुड़ैल का मतलब होता है बहुत डेंजरस टॉपिक, डेंजर। ये अच्छे से करने होते हैं टॉपिक्स, ठीक है। तो जरूर ऐसे बना लीजिएगा, राइट। ऑलराइट, कंस्ट्रक्टिव नोटिस हमारा यहाँ पे खत्म होता है और अब मैं आपको लेके जा रही हूं कंस्ट्रक्टिव नोटिस के पहले के टॉपिक पे। आपने कहा ओके मैम, अभी तो ये चलने में ही टाइम लेगा।
Indoor management exactly work करता है अगेंस्ट the constructive notice. आपने कहा मैम मतलब हम नहीं समझे कहीं ना कहीं, what do you mean by this कि it is against. सुने, मैं आपको एक छोटा सा डायग्राम के संग और समझा रही हूं बात, लॉजिक सुनिएगा। आपका अल्ट्रा वायर्स जो है इसका मुद्दा ही अलग है, it is different, very different from constructive notice and indoor management. आपने कहा ठीक है मैम, समझ गए हम ये बात। Ultra vires is focusing on MOA while constructive notice and indoor management are focusing on AOA. Now, constructive notice has two things, right? Two assumptions. That आपने AOA read किया है and आपने AOA समझा है, understand किया है, करेक्ट है? Yes और नो? आपने कहा yes ma'am. However, indoor management तीन assumptions लेता है। आपने एज एन आउटसाइडर रीड किया है, ठीक है, you have read it, okay, same ma'am. आपने AOA समझा है, सेम मैम, बट ये आया इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको you do not know, don't know about the internal affairs of the company. आपको कंपनी के अंदर क्या चल रहा है ना यार, आपको इस बारे में कोई खबर ही नहीं है। You have no idea about the same thing कि यार कंपनी में भी कुछ चल सकता है, आपको नहीं पता इस बारे में कुछ भी, you don't know. And हमने AOA पढ़ लिया, हमने AOA समझ लिया, हमें नहीं पता कहीं ना कहीं कि यार कंपनी में क्या चल रहा है। एग्जाम्पल देती हूँ, पुराने एग्जाम्पल्स को ही कंटिन्यू करती हूँ, सुनिएगा। पहला एग्जाम्पल, आपने डोमिनोज पिज्जा मंगाया, आपने हाँ जी मैम आज तो पिज्जा मंगा के नहीं है आपकी क्लास के बाद, ओके। आपने मंगाया था उसमें लेट से फ्रेश वेजीज वाला पिज्जा, जिसमें ऑब्वियसली नाम से ही समझ में आ रहा है बहुत सारी वेजिटेबल्स आएंगी, capsicum, onion, tomato and lots और other veggies. Now you read that आज क्रिसमस है एंड आज कहीं ना कहीं टाइम पे 30 मिनट्स में नहीं आएगा, you understood that and you are okay with it. However, these people did not have the vegetables that day, but you did not know about this. And जब आप इनकी ऐप पे जाके, जोमेटो पे जाके ऑर्डर कर रहे थे तो उसमें आ रहा था ये option fresh veggies pizza, and ये नहीं लिखा था कहीं पर भी कि आज वेजिटेबल्स नहीं है। And now you are waiting for a veggie pizza.
The pizza came to your place and there are practically no vegetables. सिर्फ ऐसे कच्चा बेवा, कच्चा क्यों आएगा, पका हुआ आ गया है, सिर्फ बेस आ गया है। Imagine you ordered a pizza which is a veggie pizza and उसमें वेजिटेबल्स ही नहीं है। And these people even did not tell you, neither through Zomato nor through the app nor by calling. They did not inform you. And उस दिन बाई चांस की बात है, वेजिटेबल्स खत्म हो गई इनके पास एंड आपके पिज्जा के लिए लगाने के लिए नहीं थी, तो उन्होंने नहीं लगाई कैजुअली। मुझे सोच के बताइएगा अब आप क्या करोगे? कह रहे हैं मैम ये पिज्जा सर पे दे मारेंगे और नहीं तो पैसे रिफंड मांगेंगे हम, और पिज्जा खा भी जाएंगे चुपचाप। Means you want some kind of compensation because it is not your mistake. Indoor management में आप पहुंचे हो कंस्ट्रक्टिव नोटिस क्रॉस करके, फिर से रिपीट कर रही हूं, कंस्ट्रक्टिव नोटिस ही आपने अगर नहीं किया था, उन्होंने साफ साफ लिखा हुआ होता आज वेजीज नहीं है, और फिर भी आप वही ऑर्डर करते तो भाई गलती आपकी थी, परंतु आपने कंस्ट्रक्टिव नोटिस क्लियर किया है, you read the document, you understood it, there was nothing mention like that, and आपको इंटरनल अफेयर्स के बारे में नहीं पता था कि आज सब्जी खत्म हो गई है, so you ordered it and now it is whose mistake? ध्यान से सुनिएगा, constructive notice, constructive notice was working in favor of company against outsider, while indoor management works in favor of outsider against the company. ये खास बात है। Got it? So constructive notice and indoor management are two sides of the same coin. That is the beauty. और अगर आप बिगर पिक्चर देखो, अल्ट्रा वायर्स में कोई नहीं जीता था, कंस्ट्रक्टिव नोटिस में कंपनी जीत रही है, इंडोर मैनेजमेंट में आउटसाइडर जीत रहा है। This is the beauty. आपने कि मैम लगे आज जब आप केस स्टडी बता रही हो तो केस स्टडी हमारे को इंडोर मैनेजमेंट की भी जाननी है। ओके, बच्चों की जीत के आगे मैम की चलती ही कहां है। Landmark case study Kotla Venkata Swamy versus C Rajamurthy, while indoor management की केस स्टडी है Royal British Bank versus Turquand. It is also known as Turquand's rule. नाम से ही समझ गए होंगे आप कौन जीता है, करेक्ट है? आपने कहा मैम क्या हुआ टर्क्वांड्स रूल में, जल्दी से बताओ। मिस्टर टर्क्वांड ने रॉयल ब्रिटिश बैंक कंपनी से आउटसाइडर के रूप में कॉन्ट्रैक्ट किया और एक काफी बड़ा अमाउंट लोन दिया रॉयल ब्रिटिश बैंक को, ठीक है।
रॉयल ब्रिटिश बैंक के एओए में साफ साफ लिखा हुआ था हमारे यहां दो रेजोल्यूशन पास होने चाहिए, एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की परमिशन लोन लेते समय और एक शेयर होल्डर्स की। ठीक है, टर्क्वांट बिल्कुल होश में आदमी थे, उन्होंने जब कॉन्ट्रैक्ट देखा और एओए देखा, दोनों उन्होंने पढ़ा, एओए बहुत अच्छे से पढ़ा, समझा। उन्होंने कहा बोर्ड का रेजोल्यूशन चाहिए, शेयर होल्डर्स का रेजोल्यूशन चाहिए। उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट में देखा बोर्ड रेजोल्यूशन पास था एक डेट पर, उसके बाद शेयर होल्डर्स का रेजोल्यूशन पास था एक डेट पर, सब कुछ सही था। टर्क्वांट ने लोन दे दिया। लेटर ऑन जाके पता चला कि कंपनी ने शेयर होल्डर्स वाली मीटिंग वाले दिन रेजोल्यूशन पास ही नहीं किया था। मीटिंग तो करी थी पर रेजोल्यूशन पास नहीं हुआ था, बस कॉन्ट्रैक्ट में नकली मुकली में लिख दिया हाँ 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 रेजोल्यूशन पास हुआ था। टर्क्वांट ने कहा सुन बे एक बात बता, मेरे को तुमने कही थी एओए पढ़ना, हमने की हाँ, समझना हाँ, कितने रेजोल्यूशन चाहिए थे? दो, कॉन्ट्रैक्ट में डेट लिखी हुई है, इसी दिन पास हुए हैं। एक बात बता, तुम्हारे घर में आके तो ही ना देखेंगे कि रेजोल्यूशन पास हुआ है कि नहीं, तुमने जब कॉन्ट्रैक्ट में डेट लिखी है रेजोल्यूशन की तो हम यही तो अज्यूम करेंगे हुआ है। कह रहे नहीं नहीं एक्चुअली उस दिन बहुत दिक्कत हो गई थी शेयर होल्डर्स के संग, तो मीटिंग हो नहीं पाई, मीटिंग बुलाई तो थी पर उस दिन रेजोल्यूशन पास नहीं हुआ। हमने की तो इससे हमें क्या, इसमें हमारी गलती तो ही ना यार, ये तो आपको या तो आप हमें अलग से इन्फॉर्म करते, और अगर इन्फॉर्म नहीं कर रहे हो तो गलती आपकी है। इंडोर मैनेजमेंट नाम से समझिएगा, indoor means inside, management means company के अंदर के मैटर। इंडोर मैनेजमेंट आपके घर के अंदर क्या चल रहा है इसके बारे में किसी आउटसाइडर को कैसे पता चलेगा? आम तो बाहर के डॉक्यूमेंट्स ही पढ़ेंगे ना, एमओए ओए पढ़ा पढ़ा, समझा समझा, अब हमें घर के अंदर क्या चल रहा है नहीं पता, तो या तो आप हमें बताओ, वरना कौन लायबल है? कंपनी लायबल है। So constructive notice and indoor management are just opposite to each other. Constructive notice company को प्रोटेक्ट कर लेता है, while indoor management आपके आउटसाइडर को प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि we assume AOA के बाद हमारी कोई और ड्यूटी नहीं है, इंटरनल अफेयर्स में क्या हो रहा है इसके बारे में हमें कुछ भी नहीं पता होना जरूरी है, राइट? तो who won? Obviously Turquand साहब won, and that is why it is known as Turquand's rule. Correct है? सॉर्टेड। आइए इंडोर मैनेजमेंट एक बार देख लेते हैं। While the doctrine of constructive notice seeks to protect the company against the outsiders, the principle of indoor management operates to protect the outsider against the company. The doctrine emphasizes on the concept that an outsider whose actions are in good faith and has entered into a transaction with a company can have this presumption that there are no irregularities internally and all the procedural requirements are complied with. This doctrine is also known as, अरे बाप रे दिख नहीं रहा, ये देखो, Turquand's rule.
क्लियर है? ये देखिएगा, इसे आप चाहें तो पढ़ लें। Turquand, the directors of a banking company were authorized by the articles to borrow on bonds such sums of money as from time to time by resolution of the company in the general meeting. General meeting में भी resolution pass करना पड़ेगा कहीं ना कहीं, और वही पास नहीं हुआ। तो इसमें आपने झूठ क्यों बोला? आपने तो यही कहा ना कि पास हो गया, तो फिर हम तो यही मान के चलेंगे, राइट? ऑलराइट, सो अभी अपन ने बात खत्म करी इंडोर मैनेजमेंट की। मैं आपको अगर एक ब्रीफ दे दूं पूरे तीनों टॉपिक्स के बारे में, तो अल्ट्रा वायर्स एमओए के लिए बात करता है, constructive notice and indoor management आपके बात करते हैं for AOA. Ultra vires means beyond the power of, तीन चीजों के बियॉन्ड जाने की कोशिश, अमो एक्ट, एमओए या उसके ऑब्जेक्ट्स के बियॉन्ड जाने की। अल्ट्रा वायर्स का फर्स्ट इफेक्ट आता है that the contract is void ab initio, it can not be ratified even by all the shareholders, मिलके भी वो लोग उसे रैटिफाई नहीं कर सकते। Absolutely lovely. क्या जो प्रॉपर्टी है वो आपकी कंपनी को ही बिलोंग करेगी? यस मैम, वो कंपनी को। लैंडमार्क केस स्टडी हमारा Ashbury railway carriage versus Ritchie, and उसमें ऑब्वियसली कौन जीता? मैम कोई नहीं जीता, because ultra wires की वजह से आउटसाइडर्स भी उनके पास भी कोई पावर नहीं रह जाती और कंपनी के पास भी कोई पावर नहीं रह जाती। Next, moving on to constructive notice. Constructive notice में लैंडमार्क केस स्टडी जो हमने करी वो है Kotla Venkataswamy versus C Rajamurthy. Constructive notice में दो अजम्पशंस हैं, इंडोर मैनेजमेंट में तीन है। कंस्ट्रक्टिव नोटिस में हम क्या बात मान के चलते हैं, क्या अज्यूम करके चलते हैं कि यार आउटसाइडर ने एमओए एओए पढ़ा है और आउटसाइडर ने उसे सिर्फ पढ़ा नहीं है, समझा भी है। अगर हमने नहीं किया ये काम दोनों में से कोई भी, तो कंस्ट्रक्टिव नोटिस लगता है which indicates that company is correct, outsider is wrong. Landmark case study Kotla Venkataswamy, तीन सिग्नेचर चाहिए थे, दो ही सिग्नेचर थे, गलती आउटसाइडर की मानी गई। Followed by that we have just opposite indoor management, जिसमें हम तीन अजम्पशंस की बात करते हैं। एमओए एओए पढ़ लिया है, एमओए एओए समझ लिया है, एंड कहीं ना कहीं आपको कंपनी के इंटरनल अफेयर्स के बारे में पता ही नहीं है, तो उसके लिए आप लायबल नहीं हो। इस केस में, इंडोर मैनेजमेंट केस में कंपनी हारती है और आउटसाइडर जीत जाते हैं, थर्ड पार्टी जीत जाती है। लैंडमार्क केस स्टडी जिसके नाम से ये जाना जाता है Turquand's rule, Royal British Bank versus Turquand. आपने कहा मैम समझ गए, ये सारी बात हम समझ गए। आप ये बताओ ये टॉपिक क्या लिखा हुआ है, फॉर्जरी एंड इनकॉम्पिटेंट एक्ट्स। मैं इसमें आपको कुछ बातें बताना चाहती हूं, सुनिएगा मेरे संग।
आपने कहा मैम बताओ, मैं आपके संग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक ले रही हूं, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है इस पे, and that's called as exceptions of indoor management. अगर मैं आपसे एक बात कहूं, सुनना, that is कि यार क्या कंस्ट्रक्टिव नोटिस एक तरीके से ऑपोजिट ही है इंडोर मैनेजमेंट के? ऑपोजिट? आपने कहा मैम बिल्कुल है। कंस्ट्रक्टिव नोटिस जहां लगेगा वहां इंडोर मैनेजमेंट नहीं लगेगा, और जहां इंडोर मैनेजमेंट लगेगा वहां कंस्ट्रक्टिव नोटिस नहीं लग सकता। बिल्कुल ऑपोजिट बात करते हैं। आपने कहा मैम हमें समझ में आता है। However there are few more exceptions to indoor management, few more. आपने कहा मैम बताओ। सबसे पहला, अगर आपने MOA and AOA read या अंडरस्टैंड नहीं किया है, कह रहे मैम ये तो कंस्ट्रक्टिव नोटिस वाली बात आप बता रही हो। यस, आप ध्यान से सुनिएगा मेरी इस बात को, आप मुझे बताना साथ में समझ में आई या नहीं आई। आप इंडोर मैनेजमेंट में तभी जा सकते हो जब आपने कंस्ट्रक्टिव नोटिस क्लियर किया हो। सोच के देखो, सोच के देखो, आप कंस्ट्रक्टिव नोटिस पार करके आए हो तभी इंडोर मैनेजमेंट अप्लाई होगा। अगर आप कंस्ट्रक्टिव नोटिस में ही फंस गए, आपने MOA AOA पढ़ा नहीं या समझा नहीं, तो my dear friends कहीं ना कहीं आप इसे इंडोर मैनेजमेंट में नहीं आ सकते। तो अगर सपोज करो टरक्वांड वाले रूल में ये बात होती कि शेयर होल्डर्स का रेजोल्यूशन चाहिए था, और कहीं ना कहीं टरक्वांड ये कह देता है अच्छा मुझे तो पता ही नहीं थी ये बात, तो फिर यार उस केस में ऑब्वियसली टरक्वांड हार जाता, क्योंकि कंस्ट्रक्टिव नोटिस लग जाता ना कि इंडोर मैनेजमेंट। क्लियर है? सेकेंड बात सुनिएगा, नेग्लिजेंस। आउटसाइडर अगर एक्सट्रीमली नेग्लिजेंट पर्सन है, एक लैंडमार्क केस स्टडी कराती हूं मैं आपको, उससे बात समझ में आएगी। आनंद बिहारी लाल की case study, Anand Bihari Lal versus Dinshaw and company. सुनना, मस्त केस स्टडी है, मस्त। सुनना क्या हुआ, ये जो आनंद बिहारी लाल साहब थे ये अपना कुछ बिजनेस करने के लिए आए थे कंपनी के साथ, ठीक है, कुछ प्रॉपर्टी वगैरह का मैटर था, तो ये इन्होंने सोचा था कि कुछ करेंगे कंपनी के संग, बेचेंगे अपनी प्रॉपर्टी, काफी सारा पैसा लाए थे। वहां पे कंपनी में उस दिन वीकेंड था, सैटरडे संडे था, एकदम चिल चल रहा था, और सारे डायरेक्टर्स वगैरह जो थे वो घर जा चुके थे। अभी वहां पे कहीं ना कहीं एक अकाउंटेंट टाइप का आदमी बैठा हुआ था जो टैली वगैरह पे जनरल एंट्री नहीं पास करते वो।
आनंद बिहारी लाल साहब ने उनसे पूछा, उसने, उस बंदे ने, उस अकाउंटेंट ने झूठ बोला और कहता है हाँ हाँ ये पैसे मेरे पास रखवा जाओ, कोई चिंता की बात नहीं है, मैं ही देखता हूं ये सब। आनंद बिहारी ने ना आओ देखा ना ताओ, और उसने वो पैसे वहां रख दिए उसके पास। ऑब्वियसली आपको समझ में आ रही है ये कहानी कहां जा रही है। जब अगले दिन वो भाई साहब पहुंचे, जब ऑफिस खुला मंडे को कि आप वो पैसे हमारे हमने दे दिए थे, डायरेक्टर्स वर लाइक कैसी बातें कर रहा है यार ये, नशेबाज, जल्दी बता क्या किया तूने, क्या पैसे, कौन से पैसे? आनंद बिहारी ने कहा यार मैं पैसे देके गया था यहाँ पे। उन्होंने कहा किसको दे गया था भाई, किसको, किसने लिए, क्यों दे दिए, किसने कही थी तुझसे देने के लिए? आनंद बिहारी ने कहा यार मैंने सोचा कि वो पर्सन अथॉरिटेटिव है। हमने कि तुमने सोचा कैसे ये बात, क्या उसने कुछ रिटर्न में दिया? कह रहे नहीं। क्या आपके पास कोई परमिशन थी या हमसे आपने पूछी थी? कह रहे नहीं। सोच के देखिएगा, इसके दूसरे एग्जाम्पल के संग समझाती हूँ, बहुत सिंपल केस है। आप सपोज करो मेरे घर आए हो, कह रहे मैम ठीक है, आप मुझे ज्वेलरी देने के लिए आए हो, कह रहे हाँ मैम हम आपको सोना देना चाहते हैं, ठीक है ओके, मैं घर पे हूं नहीं, मेरी डोमेस्टिक हेल्प घर पे काम कर रहे हैं। आप मुझे बताइएगा, खुद अकल वाली बात करके देखिएगा, क्या आप इतनी महंगी चीज बिना मुझसे पूछे किसी रैंडम पर्सन को मेरे घर में दे जाओगे? सोच के देखो, नहीं ना, नहीं दे के जाओगे। क्यों? क्यों? क्योंकि यार this is common sense and this will be negligent on your part that यार आपको पता ही नहीं है कि किसको दे के जाना है किसको नहीं दे के जाना है। ये तो लॉजिकल है ना। कंपनी में कौन लोग हैं जो अथॉरिटेटिव हैं? आपने कि मैम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, तो उनमें से किसी को दे के जाते या उनके द्वारा कोई ऑथराइज्ड पर्सन को दे के जाते। किसी रैंडम पर्सन को दे के जाओगे जो भाग गया पैसे लेके, उस केस में कंपनी लायबिलिटी नहीं लेगी। ये इंडोर मैनेजमेंट नहीं है, ये तो आपके बिहाफ पे नेग्लिजेंस है, तो इसलिए थर्ड पार्टी लॉस बियर करेगी। इस केस में ऑब्वियसली कौन हार गया? आनंद बिहारी लाल, ठीक है। सो पहला एक्सेप्शन हुआ आप कंस्ट्रक्टिव नोटिस ही नहीं क्लियर कर पाए। दूसरा हुआ negligence, utter negligence, oh my god इतना गंदा मैम, वेरी बैड। अगला सुनिएगा, फॉर्जरी। फॉर्जरी का मतलब हुआ जाली सिग्नेचर बनाना, नकली सिग्नेचर बनाना, ठीक है। सुने, एक भाई साहब हैं जो मासूम हैं, कह रहे हैं हाँ मैम ये बहुत अच्छे लग रहे हैं, आउटसाइडर, थर्ड पार्टी, ये है कंपनी, ये रही कंपनी। आपने कहा हाँ मैम ये कंपनी है, और यहां पे एक शातिर आदमी को बैठा देते हैं जो हो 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 डेंजर डेंजर, देख रहे हो कितना खतरनाक लग रहा है, इसके तो सींग निकले हैं, कान नहीं है। ये डेंजर आदमी है। इस आदमी ने, डेंजर आदमी ने, ये कोई मीडिएटर टाइप का है, ब्रोकर टाइप का है। इसने क्या किया, इस आदमी को फ्रॉड करने के इंटेंशन से, धोखा देने के इंटेंशन से, कंपनी के भी जो मासूम डायरेक्टर थे, कंपनी के मासूम डायरेक्टर जो हंसते रहते हैं, मासूम मासूम डायरेक्टर, उनके नकली सिग्नेचर बना लिए इस ब्रोकर ने और वो कागज इस थर्ड पार्टी को दे दिए। थर्ड पार्टी को पता नहीं था वो नकली सिग्नेचर है और थर्ड पार्टी ने उस पर विश्वास कर लिया उस बात पर। थर्ड पार्टी ने ब्रोकर को पैसे दे दिए, ब्रोकर वो पैसे लेके भाग गया। थर्ड पार्टी आउटसाइडर जो है वो कंपनी के पास पहुंची, मैंने ऐसे ऐसे आपके नाम पे पैसे दिए हैं। कंपनी ने कहा भाई साहब पैसे दिए होंगे, हमने तो ये साइन करे नहीं है, हमने तो उस बंदे को ऑथराइज किया नहीं था, तो अगर आपके संग धोखा हो गया है तो हमने तो नहीं किया ना, हमारा तो इंटेंशन ही नहीं था। अगर आज आप मेरे नकली सिग्नेचर बना के कहीं लगा दो तो इसमें मैं तो आपको अथॉरिटी नहीं दे रही हूं ना इस काम के लिए। तो फॉर्जरी के केस में यानी जब कंपनी के नकली सिग्नेचर डायरेक्टर्स वगैरह के बना लिए जाए तो उस केस में थर्ड पार्टी कंपनी का कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती। आपने कहा मैम ठीक है, ये जो मैं तीन एक्सेप्शंस आपको समझा रही हूं, ये मैंने जो आपको समझाए ये है कि इंडोर मैनेजमेंट नहीं लगेगा, यानी आउटसाइडर नहीं जीतेगा, ठीक है। पहला हो गया आपके ऊपर कंस्ट्रक्टिव नोटिस लग गया है, MAOA AOA आपने नहीं पढ़ा है तो यार इसमें कोई कुछ कर ही नहीं सकता। सेकंड, नेग्लिजेंस, आप इतने अटरली केयरलेस हैं कि आप ये देख ही नहीं रहे हैं कि आप किसी अथॉरिटेटिव पर्सन को पैसे दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। एंड थर्ड, फॉर्जरी। फॉर्जरी का मतलब हुआ नकली सिग्नेचर किसी एक और आउटसाइड पर्सन ने बना लिया, इसकी वजह से जो थर्ड पार्टी है उसको नुकसान हुआ है। और देखो कंपनी की तो बेइज्जती हुई है, परंतु कंपनी इस केस में लायबिलिटी नहीं उठाने वाले हैं। सॉर्टेड। एक और पॉइंट जो आपकी बुक्स में दिया हुआ है, सुने, डायरेक्टर्स, ये एक्चुअली इंडोर मैनेजमेंट की बात नहीं है, ये एक अलग से चीज है। डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट जो है, डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट जो है वो प्रॉपर नहीं था, ठीक है। डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट प्रॉपर नहीं था, किन्हीं भी वजहों से उनका अपॉइंटमेंट प्रॉपर नहीं था और उन्होंने कोई कॉन्ट्रैक्ट्स कर दिए, ठीक है। वो कॉन्ट्रैक्ट्स बेटा वैलिड माने जाएंगे even if the directors Were disqualified. Actually मैं आपको बताऊं, ये वाली बात ना चिंता मत करना, ये वाली बात दोबारा आएगी जब हम लोग पार्ट बी में डायरेक्टर्स पढ़ेंगे। इन्होंने यहां पे ये सिर्फ रेफरेंस पर्पस के लिए दिया हुआ है, आप इस बात के लिए परेशान ना हो बिल्कुल भी। देखिए आप इस बात के लिए ना परेशान नहीं हो कि मैम ये क्या कहना चाह रहे हैं, क्या हो रहा है इस वाले पॉइंट में, नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, you don't have to worry. They are simply saying, suppose करो डायरेक्टर्स जो अपॉइंट किए गए हैं उनका अपॉइंटमेंट प्रॉपर नहीं था, ठीक है, because of whatsoever reasons, right. उन्होंने उसमें जब वो अपॉइंटेड थे और उनका अपॉइंटमेंट प्रॉपर नहीं था, उन्हें पता भी नहीं था इस बारे में, उन्होंने कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स करे, वो कॉन्ट्रैक्ट्स वैलिड माने जाएंगे। बेसिकली एक्सेप्शन नहीं कहूंगी मैं इंडोर मैनेजमेंट का, इस टॉपिक को कायदे से अलग से ही करना चाहिए, अलग से, ठीक है ना, अलग से ही करना चाहिए, अलग सर नहीं, अलग सर नहीं कह रही हूं, नालायकों, पापियों, दुष्टों, अलग से करना चाहिए, ठीक है। सो इसको हम कायदे से पार्ट बी में करने वाले हैं। इसको आप अभी के लिए इतना ही करना कि डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट भले ही प्रॉपर ना हो, अगर उन्होंने कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स करे हैं ड्यूरिंग that period जब वो अपॉइंटेड थे और उन्हें नहीं पता था वो प्रॉपरली अपॉइंटेड है, वो कॉन्ट्रैक्ट्स आपके सारे के सारे वैलिड माने जाएंगे, ठीक है। सो ये मेन बातें हैं हमारी। इसके अंदर की जो केस स्टडीज हैं, एक आनंद बिहारी के अलावा और कोई मत करिएगा, we are sufficient, we are good to go for Anand Bihari वाला केस। आपने कहा ठीक है मैम, ये देखिए आप ये पढ़ सकते हैं, forgery and incompetent acts, this section, this portion indoor management का एप्लीकेबल नहीं है। और ये लोग कह रहे हैं उसको अल्ट्रा वायर्स मान लिया जाएगा, अल्ट्रा वायर्स मत लिखो भले ही आप, पर वो इंडोर मैनेजमेंट में कवर नहीं होगा। Next, directors not aware of their disqualification, ये मैंने आपको समझा दिया अभी अभी। और देखो एक रेफरेंस दिया हुआ है सेक्शन 176, मैंने आपसे कहा ना ये हम पार्ट बी में करेंगे डायरेक्टर्स चैप्टर में, तो उसमें कवरेज रखिएगा, ठीक है। Exceptions to indoor management where the outsider had the knowledge of irregularity, शायद उसको पता था। No knowledge of MOA and AOA, उसने कंस्ट्रक्टिव नोटिस वाली बात लगी। फॉर्जरी एंड नेग्लिजेंस, राइट। हाँ, वो वाली बात आपको I think समझ में आ गई होगी, अगर आउटसाइडर को ऑलरेडी पता है कि यार कंपनी में इरेगुलरिटी है तो आप वैसे भी इंडोर मैनेजमेंट लगा नहीं सकते, ठीक। एक इलस्ट्रेशन देख लेते हैं, आ जाइए। Butterfly Limited received a share certificate of Flower Limited issued under the seal of the company. The CS issues the certificate after affixing the seal and forging the signature of two directors. हाँ, CS ने ही forgery कर दी है।
Butterfly Limited files a lawsuit claiming that the forging is a signature of the internal management. It is the claim, is a claim of the Butterfly Limited valid? The answer is you tell me without seeing, without seeing. अरे मैं छुपाऊं कैसे इस आंसर को? हे भगवान, ये आंसर तो छुप ही नहीं सकता। बताओ, is it valid? No. Indoor management इसमें आपका एप्लीकेबल नहीं होगा because forgery की वजह से आपके सारे सिग्नेचर्स वगैरह नल एंड वॉइड हो जाते हैं। We are good? समझ में आती है हमें बात? यहां पे आपका ultra vires, constructive notice and indoor management, तीन topics very important for exam complete होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। मार्क कर लीजिएगा इन्हें बुक से, ठीक है। ऑलराइट, कंस्ट्रक्टिव नोटिस मैंने करा दिया। चौथा डॉक्ट्रिन एक छोटा सा डॉक्ट्रिन, और ये सुनिएगा ये किस पे काम करता है, ऑल्टर ईगो, ठीक है। Alter ego is very popular, exam में 2-3 बार आ चुका है cs executive में। What is doctrine of alter ego? आपने कहा अच्छा आप बताओ मैम ऑल्टर ईगो क्या होता है। ऑल्टर ईगो का अगर मैं सिंपल इंग्लिश बात करूं तो it's called as other I. कह रहे हैं other I, so other and I, फिर से अदर आई, अदर आई। आपने कहा मैम बताओ क्या मतलब, आप कहना क्या चाह रही हो? यार देखो इसमें ना एक और कॉन्सेप्ट समझाती हूँ, शायद आपने सुना होगा, शायद आपने नहीं सुना होगा, ठीक है। कह रहे हैं मैम बताओ, it's called as corporate veil, corporate curtain जिसे हम कहते हैं, या लीगल कर्टन हम जिसे कहते हैं। कर्टन आप समझते हैं पर्दा, पर्दा है पर्दा, पर्दे के पीछे कंपनी छुपी है मेंबर डायरेक्टर के संग। आपने की मैम हुआ क्या ये तो बताओ। सुने, कॉर्पोरेट वेल ये मान के चलता है कि कायदे से company and members directors are separate. आप इमेजिन करिए कि एक पर्दा पड़ा हुआ है, आपने कहा मैम ठीक है पर्दा पड़ा हुआ है, सामने पर्दा पड़ा हुआ है, ठीक है। अब आप देखिएगा मैं आपको करके दिखाती हूँ ये चीज लाइव, आप देखना मैं गायब हो जाऊंगी। ये देखो, कह रहे मैम आप तो सच में गायब हो गई हो, देखो मैं नहीं दिख रही हूं तुम्हें, क्या मैं दिख रही हूं? जल्दी बताओ ना। कह रहे नहीं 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 मैम आप नहीं दिख रही हो, तुम्हें एकदम से स्क्रीन दिख रहा होगा, मैम आप तो सच में चली गई, पर मुझे सोच के बताना ये आवाज किसकी है। कह रहे हैं मैम आपकी है। आप मुझे बताना कायदे से आपको ऐसा लग रहा है स्क्रीन पे आवाज चल रही है, हाँ या ना? कह रहे हैं हाँ मैम। सुनिएगा, मस्त बातें सुनिएगा, तुम्हारी वजह से पूरा पर्दा हट गया। हाँ सुनो, जब तक सब कुछ सही चल रहा होता है, सही का मतलब है प्रॉफिट हो, लॉस हो, जैसे भी चल रहा है कंपनी, आप कहते हो सब बढ़िया चल रहा है, कंपनी चला रही है। आप एग्जाम्पल समझना, आज अगर मान लीजिए रिलायंस जियो अच्छा चलता है तो आप ये बोलते हो जियो के नेटवर्क बहुत अच्छे आ रहे हैं। या सपोज करो आप मुझसे अगर ये बात कह दो कि मैम आज नेटवर्क सही नहीं आ रहे, तो क्या आप ये कहते हो कि मुक्कू भाई आज नेटवर्क सही नहीं आ रहे हैं, थोड़ा एंटीना टेढ़ा कर दो? नहीं कहते हो ना। आप क्या कहते हो, आप किसे गाली देते हो? आप कहते हो यार रिलायंस के नेटवर्क खराब आ रहे हैं, आय हाय यार जियो का एकदम खराब चीज आई है, आप ये बोलते हो, करेक्ट है? आप कभी ये नहीं बोलते कि टाटा के नमक में आयोडीन कम है या ज्यादा, लाइक मतलब नॉर्मली यही बोलते हो। ये नहीं कहते कि भाई रतन आयोडीन ने थोड़ा कम मिलाया है तूने, आप नहीं कहते। अगर आप कह रहे हो मुंबई इंडियंस जीत रही है तो आप मुंबई इंडियंस कहते हो जीत रही है, right? So you name the company. आज एप्पल का नया फोन लॉन्च हुआ है तो वो एप्पल ने लॉन्च किया है, आप उसके मालिक से कोई मतलब नहीं रखते। आप कहते हो गूगल पे जाके सर्च कर लो, आप उस बंदे का सीईओ का नाम नहीं लेते हो, सुंदर पिचाई साहब का नाम नहीं लिया जाता है। That means we mention about the company जब तक सब कुछ सही चल रहा होता है, प्रॉफिट हो, लॉस हो, बिजनेस हो, कंपनी का नाम आता है। परंतु अगर हमें उस कंपनी से फ्रॉड की बू आने लगे, बू आ रही है धोखे की, मुझे सोच के बताना क्या कंपनी धोखा दे सकती है? कह रहे हैं अरे मैम कंपनी कैसे धोखा दे सकती है, हैं? कंपनी कैसे धोखा दे सकती है? It is somebody behind the company who is trying to betray, who is trying to hurt the people. एक बात सुनना, कभी किसी ने ये नहीं कहा कि किंगफिशर ने धोखा किया है, सबने ये कहा कि विजय माल्या ने धोखा दिया है। किसी ने ये नहीं कहा कि सहारा टीवी ने धोखा दिया है। जब हम छोटे छोटे थे ना, तुम तो पैदा ही नहीं हुए थे, तब कहीं ना कहीं आता था जैसे स्टार प्लस, हम जब टीवी देखा करते थे, राइट, सोनी, और साथ में आया करता था कहीं ना कहीं एक channel which used to be called as Sahara. Sahara परिवार हमारा परिवार, सब एकदम अच्छी अच्छी साड़ी पहन के कुर्ते पहन के आया करते थे। सहारा पे चैनल पे, सहारा चैनल पे बड़े सारे प्रोग्राम आया करते थे। पर किसी ने यह नहीं कहा कि सहारा ने फ्रॉड किया है। जब फ्रॉड खुला तो कहा सुब्रत रॉय ने फ्रॉड किया है। हर्षद मेहता स्कैम अगर 1992 आपने देखा है तो आपने शायद एक चीज देखी होगी, उनकी भी अपनी एक कंपनी थी ग्रोमोर। किसी ने ये नहीं कहा कि ग्रोमोर ने फ्रॉड किया है, सबने यही बताया कि हर्षद मेहता ने फ्रॉड किया है। So doctrine of alter ego and मैं जो आपको कॉर्पोरेट वेल बता रही हूं ये क्लोजली निटेड है, समझिएगा। जब तक सब कुछ सही है तब तक आप कहते हो कि हाँ भाई बहुत सब बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है किसी प्रकार की भी, आपने कहा हाँ जी, तब हम कॉर्पोरेट वेल जो है वो लिफ्ट नहीं करते।
परंतु जिस मोमेंट पे हमें यह पता चल जाए कि डायरेक्टर्स, प्रमोटर्स, मेंबर्स कंपनी के फ्रॉड कर रहे हैं, उस केस में उनकी लायबिलिटी आ जाती है पर्सनल। जब पता चल जाए वो स्पेसिफिक लोग फ्रॉड कर रहे हैं, एंड जब उन लोगों की डायरेक्टर्स की पर्सनल लायबिलिटी आती है, that doctrine, that rule is called as alter ego. Check करिएगा, the term alter ego is a Latin word. आपने कहा okay, and literally translated it means others eye. It is a common tenet, ये टेनेट का मतलब हुआ कॉमन चलता है in parlance, that a company is a separate legal entity from its shareholders and directors. This common law principle grants immunity to the shareholders and directors from being liable personally. However, the doctrine of alter ego provides an exception to this presumption. Alter ego is the doctrine which prevents the stakeholders of the corporation, that is shareholders and directors, from taking the refuge of separate legal entity. Refuge का मतलब है पनाह लेना, बचाना अपने आप को। Hence the doctrine of alter ego is based on lifting of the corporate veil. Basically जब corporate veil, देखना ये पर्दा खुलेगा, किसने किया फ्रॉड, टन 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 फ्रॉड किया है मैंने, कहीं ना कहीं उस केस में कंपनी के ऊपर से कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट होगा और पीछे नजर आएगा ऑल्टर ईगो, यानी डायरेक्टर्स की लायबिलिटी कैसी हो जाएगी, अनलिमिटेड, पर्सनल। तौबा तौबा, पाप करोगे और कंपनी के सेपरेट लीगल एंटिटी टॉपिक के पीछे छुपने की कोशिश करोगे तो गलतफहमी में हो। मैंने आपको बथेरे एग्जाम्पल्स दे दिए एंड शायद आपने कॉर्पोरेट वेल पहले पढ़ा हो। अगर आपको कॉर्पोरेट वेल आता है बाई चांस तो बढ़िया बात है, क्योंकि CS एंट्रेंस में होता है और उसी का एक्सटेंशन है ऑल्टर ईगो। मान लीजिए आपको नहीं आता है, कह रहे हैं मैं मान लो नहीं आता है, तो मैं आपको करा दूंगी, क्यों चिंता कर रहे हो, करेक्ट है। ये केस स्टडी का नाम है ऑल्टर ईगो का, आप नाम करना चाहें तो कर सकते हैं, बहुत आसान नाम है, Bharti Mittal versus CBI, Central Bureau of Investigation. Recent का केस है काफी, 2015 का, सिर्फ रेफरेंस में आप नाम यूज कर सकते हैं। कह रहे हैं मैम मैम हम ना ने कम पढ़ाई करके आए हैं, पता है मुझे तुम मेरे प्यारे नालायक हो। कह रहे हैं मैम हाँ हम नवनी मैम के नालायक बनना चाहते हैं, अगर आप दोबारा ये पढ़ा देती तो ठीक है मैं पढ़ा दूंगी, पर इस बार ध्यान से सुनना। मैं आपको बताऊं, जब हम टीचर्स, सारे टीचर्स, आप जितने भी टीचर्स से पढ़ रहे हो, चाहे ऋषभ सर हो, चाहे राम सर हो, चाहे दिव्य सर हो, ठीक है, सारे ही टीचर्स आपके लिए ही आए हैं, ठीक है, सब आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, सब आपके लिए कोशिश कर रहे हैं। और मैं आपको एक चीज यहाँ पे बताऊं यार, the kind of environment we teach, आप लोग नहीं होते हो हमारे सामने और हमें आपको क्लास देनी है, एंड इस टाइम पे लिटरली इस टाइम पे शायद क्लास में भी आवाज आ रही होगी हल्की सी, There is so much of noise and chaos going on. कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क बगल में चल रहा है, मेरे यहाँ नहीं चल रहा। अगर मैं उनका हाथ पकड़ के रोकना चाहूँ तो मैं रोक नहीं सकती, ठीक है। जहाँ मेरा स्टूडियो है तो वहाँ पे ये डिस्टर्बेंस है। लाइट्स बहुत ब्राइट होती हैं ताकि हम चमके, है ना। हम लोग जिस लाइट में बैठते हैं they are like bright lights, curry bright lights. और आप लोग जैसे तो हम फोन भी डिम नहीं चलाते हैं, हम ब्राइट उसमें ही काम करते हैं। तो हमारी उम्र है यार, है ना, ठीक है, लगती नहीं है शक्ल से। But anyways the point is we all are doing it for you, ठीक है। आपके लिए रिकॉर्डिंग्स आ रही हैं, प्रॉमिस करो कि आप बहुत अच्छे से देखोगे, पढ़ोगे। जो टॉपिक्स पहले रह गए हैं कोई बात नहीं है, अभी भी बहुत टाइम पड़ा है, हम आराम से कंप्लीट कर सकते हैं। So please make sure that you send all the teachers a lot of love, and तभी मैं आपके संग स्टार्ट कराने वाली हूं topic that is corporate veil. आपने कहा ओके मैम, अरे मैम अगर एक ना क्विक रिवीजन हो जाता हमारा कॉर्पोरेट वेल का। As you say यार, एज I said कि alter ego and corporate veil are very closely knitted topics. आप कह सकते हो जब कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट होगा तब ऑल्टर ईगो लगेगा। फिर से, जब कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट होगा तब ऑल्टर ईगो लगेगा। पर्दा उठा, डायरेक्टर्स की लायबिलिटी पर्सनल आई। फिर से पर्दा उठा और डायरेक्टर्स की लायबिलिटी पर्सनली आई, क्योंकि यार धोखा कोई आर्टिफिशियल पर्सन तो दे नहीं सकता। हाँ या ना मुझे सोच के बताइए। कंपनी, आपने कहा मैम कंपनी के बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हमें आते हैं। It is separate legal entity, artificial person, ये यानी कंपनी अपने आप में एक सेपरेट एंटिटी है। It is alive in the eyes of law. जिंदा हूं मैं, जिंदा हो बंदा, करेक्ट है कि नहीं है? आपने कहा मैम बिल्कुल, जिंदा बंदा, कंपनी है जिंदा बंदा, जिंदा बंदा, परंतु it is in the end of the day artificial person. Can it sue? Yes ma'am. Can it be sued? Yes ma'am. Company की प्रॉपर्टी कंपनी के नाम पर, कंपनी कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है? Yes ma'am. Company liabilities ले सकती है? यस मैम। तभी तो हम बैलेंस शीट बनाते हैं। But when there will be things like fraud, enemy character, तब कहीं ना कहीं कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट करना पड़ेगा और उसके पीछे छुपे मेंबर्स डायरेक्टर्स हमें उठाने पड़ेंगे। आपने कहा ma'am landmark case study, the landmark case study is Salomon versus Salomon and company limited. Landmark case study है और ये नाम तो आपके दिल और दिमाग में होना चाहिए। जब जब कॉर्पोरेट वेल आएगा वर्ड, तब तब आपने Salomon versus Salomon words use करने ही करने हैं। आपने कहा मैम हमें बिल्कुल पता है। सुने, सैलमन एंड सैलमन में हुआ क्या था, पहले तो ये वाली पूरी बात सुन लीजिएगा। आपने कहा मैम बताइए क्या हुआ था, जल्दी से बता दीजिए। नाम तो आपने याद कर लिया सैलमन, ठीक है, Salomon Grundy born on Monday, नहीं तो सैलमन एक मछली होती है सैलमन करके, राइट। सो उससे आप याद कर लोगे।
इस केस स्टडी में ये टर्म कॉइन हुआ था। आपने कहा मैम हुआ क्या इस केस में? मिस्टर सैल्मन थे, उनके बच्चों ने, उनके नालायक बच्चों ने उन्हें एडवाइस किया कि पापा पापा आप एक काम क्यों नहीं करते हो, आप जूते का बिजनेस कंपनी के फॉर्म में कर लो। उनका ऑलरेडी शूज का, शूज नहीं ऐसे लंदन में जैसे फॉरेन में बड़े वाले बूट्स नहीं चलते हैं, ऊंचे वाले जूते जो ठंड में पहनने होते हैं, सो वो उनका उस चीज का बिजनेस था शूज का। एंड उन्होंने कहा कि आप पापा एक पब्लिक कंपनी खोल लो। पब्लिक कंपनी खोली, मिनिमम 7 लोग चाहिए ही चाहिए, आपको पता है। मिस्टर सैल्मन ने मेजॉरिटी शेयर्स अपने पास रखे और बाकी एक एक शेयर अपने घर परिवार को दे दिए, एक वाइफ को, 4 बेटों को 4 शेयर्स और एक अपनी बेटी को। तो घर के लोगों से कंपनी खुल गई। पर मेन सारा काम कौन करता था? मिस्टर सैल्मन। कहीं ना कहीं सारे के सारे प्रकार का बिजनेस संभालना, कैपिटल इन्वेस्ट करना, सब मिस्टर सैल्मन करते थे, बाकी शेयर होल्डर सिर्फ दिखाने को थे। अब क्या हुआ, थोड़े टाइम बाद सैल्मन भाई साहब ने अपनी ही कंपनी में सिक्योर्ड डिबेंचर्स खरीद लिए। सिक्योर्ड वर्ड जैसी मैं यूज करूं समझ जाना, असेट्स गिरवी पे रख के, असेट्स कंपनी ने गिरवी पे रख के लोन लिया है। आपने कहा मैम ठीक है समझ गए। ऑर्डर ऑफ पेमेंट बता दूं, लास्ट में वाइंडिंग अप के टाइम पे सबसे पहले सिक्योर्ड का पेमेंट होता है, फिर अनसिक्योर्ड के लोन का पेमेंट होता है, फिर प्रेफरेंस और लास्ट में इक्विटी। आपने कहा हाँ मैम ये तो हमें पता है, सबसे पहले सिक्योर्ड, फिर अनसिक्योर्ड, फिर प्रेफरेंस, फिर इक्विटी। आपने कहा मैम ओके सॉर्टेड। इन्होंने अपने नाम पे ये सिक्योर्ड डिबेंचर्स खरीदे। थोड़े टाइम बाद कंपनी का वाइंडिंग अप होने लगा, असेट्स बिके, आपको पता ही है, और उसके बाद कहीं ना कहीं जो पैसा आया, इनके पास दो जेब्स थी, एक जेब इक्विटी शेयर्स की और एक जेब सिक्योर्ड डिबेंचर्स की। इन्होंने जो असेट बिके थोड़े बहुत पैसों के, वो पैसे अपने पास सिक्योर्ड डिबेंचर्स की जेब में डाल लिए। जा ही रहे थे घर की अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स जो इनकी कंपनी में थे वो दौड़े चले आए, कह रहे ओए किधर? कह रहे घर। कह रहे क्यों भाई साहब, ये पैसों में हमारा अधिकार है। सैल्मन ने कहा नहीं, ये मेरे पैसे हैं क्योंकि मैंने सिक्योर्ड डिबेंचर्स खरीदे हैं और मेरा हक तो तुमसे भी पहले आएगा। तो क्रेडिटर्स कहने लगे क्यों रे, हमें पागल बना रहा है, हैं? हमें पता है ये तेरी कंपनी है, तो कोई सिक्योर्ड पिक्योर्ड नहीं। सैल्मन ने एक बात कही, उसने कहा देख भाई, क्या मैंने फ्रॉड किया है? नहीं। कहीं ना कहीं अगर ये सिक्योर्ड डिबेंचर्स मैं नहीं खरीदा होता, लेट से मिस्टर एक जेड के पास होते वो सिक्योर्ड डिबेंचर्स, तो भी तो उनका पहले ही हक आता ना। तो जब उनका हक आता पहले, मेरा क्यों नहीं आएगा? भले ही कंपनी मेरी है, परंतु कंपनी कैसी है? Separate legal entity, company is separate from its members. Creditors नहीं माने, वो लड़ते लड़ते कोर्ट पहुंचे। कोर्ट ने ऑब्वियसली आप जानते हो किसके फेवर में डिसीजन दिया, मिस्टर सैल्मन के। और कॉर्पोरेट वेल जो टर्म है वो कॉइन किया सबसे पहले।
ना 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 ना, लिफ्ट नहीं किया इस केस में, पर मतलब सिखाया कि कब लिफ्ट करना पड़ेगा। सो अगर सिंपल भाषा में बोलूं इंग्लिश में क्या हुआ, Mister Salmon had a public company in which he held majority of the shares. After some time he also purchased the secured debentures. However, after some time more, the company was in losses and the company was wound up. The assets were sold and whatever the money he got, he kept it with his secured debentures. तब भी पूरे secured debentures पे पैसे नहीं रिकवर कर पाया था। The unsecured creditors claimed that money, that saying that Mr. Salmon and the company are same. The matter went to the court and the court decided the case in favor of Mr. Salmon. Had it been somebody else in place of Mr. Salmon, then also that person would have got the money. So is there fraud? No. Is there any other problem? No. It was a normal winding up of the company and therefore Mr. Salmon won the case. Was the corporate veil lifted? No, the corporate veil was not required to be lifted. But was the term coined? Yes. कह रहे मैम हम तो सुनते ही रह गए, क्या अंग्रेजी बोलती हो, मजा आ गया, मतलब लवली लवली लवली। ये लिखना है तुम्हें नालायकों, मेरी तो सुन ली तुमने, तुम्हें लिखना है एग्जाम में जाके, पापी कहीं के। आओ, ये आपका हो गया फर्स्ट सिचुएशन जो मैं आपको समझा रही थी कि कॉर्पोरेट वेल कब लिफ्ट करना पड़ता है, where the corporate veil has been used for fraudulent purposes. ठीक है, आइएगा जोन्स वर्सेस लिपमैन पे आते हैं। मैं आपको अगर बिल्कुल ब्रीफ में समझाऊं इस केस में क्या हुआ था, बिल्कुल ब्रीफ में। इसमें ये जो दोनों पार्टीज हैं, इनमें से ए ने डिसाइड किया कि मैं अपनी लैंड वगैरह बेच दूंगा, ठीक है, आपको बी को, राइट, let's say. ए ने क्या चालूपंथी करी उसके बाद, जब ये प्रॉमिस कर दिया बी को, सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह तैयार हो गए, ए ने एक नकली कंपनी बनाई, नकली, शैम कहते हैं इसे, शैम, शाम नहीं, शैम, SHAM, sham, नकली कंपनी बनाई, फेक कंपनी बनाई, और ऐसे दिखाया कि वो सारी जो लैंड है वो ट्रांसफर कर दी है उसने, ए ने बी को, because of whatsoever reasons, कहीं ना कहीं उसने ऐसे दिखाया बी से वो फायदा लेना चाहता था, कुछ मैटर था, कुछ स्पेसिफिक परफॉर्मेंसेस थे। भाई साहब ए कह रहा अरे वो जमीन तो कंपनी ने ले ली मुझसे, हम कुछ कर नहीं सकते। सोच के बताइएगा उस कंपनी का पर्पस क्या था, क्या वो एक्चुअल बिजनेस करती थी? आपने कहा नो मैम। क्या वो एक्चुअल में कोई प्रॉफिट्स करती थी? No ma'am. वो सिर्फ क्यों इनकॉर्पोरेट करी गई थी? ताकि ऐसा लगे कि ये जमीन हमने उस कंपनी को बेच दी। कायदे से ए ने वो जमीन बेची ही नहीं थी, वो कंपनी भी उसी की ही थी, वो फ्रॉड का पूरा इंटेंशन था। कहीं ना कहीं ऑब्वियसली आपका इसमें फ्रॉड, कॉर्पोरेट वेल उठा कंपनी के ऊपर से, एंड ये मिस्टर ए भाई साहब दिख गए। इस केस में हमें कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट करना पड़ा। चेक करें, देखिए आए, A agreed to sell certain land to B. Pending completion of formalities, अभी कुछ फॉर्मेलिटी थोड़ी बहुत बची थी of the said deal, A sold and transferred the land to a company which he had incorporated with a nominal capital of just 100, of which he and a clerk were the only shareholders and directors. उस कंपनी में दो ही लोग थे, वो और उसका clerk. This was done in order to escape a decree for specific performance in suit. Decree for specific performance का मतलब आप इवेंचुअली सीखोगे अपने सब्जेक्ट जुरिस्प्रूडेंस में। मैं आपको हल्का सा मतलब बता दूं। डिक्री का मतलब होता है ऑर्डर, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस मींस कुछ स्पेसिफिकली काम करने थे ए को उस लैंड पर बी के लिए, ठीक है, स्पेसिफिक काम करवाने थे। In a suit brought by B, B ने उसे कुछ कहा था करवाने के लिए, कोर्ट में बाकायदा उसके लिए बात पेंडिंग चल रही थी। तो ए ने सोचा इतना काम मुझे करना पड़ेगा बी के लिए, इससे अच्छा मैं एक नकली कंपनी बना के ऐसे दिखा दूं कि मैंने उसको वो लैंड बेच दी है। The court held that the company was the creature of A and a mask, remember a mask, to avoid recognition, and that in the eyes of equity A must complete the contract since he had the full control of the limited company in which the property was transferred and was in the position to cause that contract in question to be fulfilled. B won this case. It's called as Jones versus Lipman. ठीक है, Jones, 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 Juna versus Lipman, होटो वाला आदमी, ऐसे याद रख लेना। क्या बात चल रही थी इनकी कि ए ने बी को जमीन का प्रॉमिस किया तेरे को दूंगा, बट बी ने कहा कि इसमें कुछ स्पेसिफिक काम कराने हैं, कोर्ट का ऑर्डर है। ए ने कहा चलना तू जा रे। ए ने वो प्रॉपर्टी उठा के बेच दी एक कंपनी को। पता चला वो कंपनी तो थी नकली, उसका कोई बिजनेस नहीं था, शैम थी। ए ने अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर करने के लिए कंपनी को वो इनकॉर्पोरेट किया था, उसमें दो ही लोग थे, भाई साहब और क्लर्क, बस, और कोई नहीं था। तो कहीं ना कहीं कोर्ट ने ऑब्वियसली आपका फेवर में पास किया मिस्टर बी के और कहा ये कंपनी नकली है और इसको अब ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा करना पड़ेगा बी के साथ। सॉर्टेड। तो दो केस स्टडी मैंने आपको करा दिए, Salmon versus Salmon, Jones versus Lipman. आपने कहा यस मैम, समझ में आता है मैम। अब एक अगली सुनिएगा, मस्त केस स्टडी है, आरजी फिल्म्स लिमिटेड, ठीक है, आरजी फिल्म्स लिमिटेड, काफी पुराना केस है, सुनिएगा क्या हुआ इसमें। An American company produced a film in India. America वाले इंडिया में आए कंपनी बनाने के लिए, technically in the name of a British company. आए किसके नाम पर वो लोग? ब्रिटिश कंपनी के नाम पर। 90% of whose capital was held by the president of the American company which financed the production of film.
The Board of Trade refused to register the film as a British film, which stated the English company acted merely as the nominee of the American corporation. सवाल ये था, मूवी जो थी उसमें अमेरिकन कंपनी जो थी उसने असली कंट्रीब्यूशन किया था। 90% शेयर्स, 90% कंट्रोल अमेरिकन कंपनी के प्रेसिडेंट के पास था और वो इंडिया में आए थे ब्रिटिश कंपनी के नाम पे किसी बिजनेस करने के लिए। कंपनी ने कहा था कि हम अपने यहाँ मूवी बनाएंगे। The point was, भाई साहब, बोर्ड ऑफ ट्रेड ने रिफ्यूज कर दिया। The question was, आप भले ब्रिटिश कंपनी के नाम पे आ गए हो रजिस्ट्रेशन करा के, एक्चुअल में अगर हिडन में देखा जाए तो आपके यहाँ कहीं ना कहीं कौन है पीछे छुपा हुआ, it is American. तो कहीं ना कहीं आप ब्रिटिश के नाम पे रजिस्टर नहीं कर सकते। It's a very simple case study. हुआ क्या, कंपनी अमेरिकन थी जो इंडिया में मूवी बनाने आई थी, प्योर अमेरिकन थी, पर उन्होंने नाम लिया हुआ था एक ब्रिटिश कंपनी का, ऐसे दिखा रहे थे कि वो एक ब्रिटिश कंपनी है। हमें एक्चुअल में पता चला जब हमने देखा अंदर झांक के कि यार 90% शेयर्स तो अमेरिकन के पास हैं, तो जब 90% अमेरिका के शेयर्स हैं तो ये कंपनी आपके ब्रिटिश कंपनी कहला ही नहीं सकती, it's an American company. And इसलिए ब्रिटिश कंपनी के नाम पे रजिस्ट्रेशन करने से हमने अपने इंडिया में उनको मना कर दिया। जिसकी कंपनी जैसा देश वैसा भेस, जिसकी कंपनी उसी के नाम रजिस्टर होवे। सॉर्टेड? आपने की ओके मैम, सॉर्टेड। अब मैं आपको एक अलग टाइप की केस स्टडी पे लेके चल रही हूं। आपने कहा मैम बताओ क्या हुआ क्या उस केस स्टडी में, सुनना। Daimler versus Continental Rubber Tyre Limited, मस्त केस स्टडी है, मस्त। आपने की मैम ठीक है बताओ क्या हुआ इस केस में। सुनिएगा, ये बहुत पुराना केस है, 1919 1918 के आसपास का केस है। डैमलर कंपनी जो थी वो लोकेटेड थी आपकी जर्मनी में, जर्मन कंपनी, और कॉन्टिनेंटल जो थी वो आपकी लोकेटेड थी ब्रिटेन में। और डैमलर इस कॉन्टिनेंटल की पेरेंट कंपनी थी, बाप थी बाप, अगर मैं सिंपल भाषा में बोलूं तो बाप कंपनी। यानी पानी के रास्ते से आओ मेरे बच्चों, पानी का रास्ता बनाएं, पानी के रास्ते से छुक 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 क्यों चल रही है, ट्रेन तो ही ना है, शिप है। मेन और मटेरियल आया करते थे डैमलर कंपनी से, डैमलर रबर टायर कंपनी से कॉन्टिनेंटल में, ब्रिटेन में, और ये रेगुलर बेसिस पे हुआ करता था कहीं ना कहीं। एंड कॉन्टिनेंटल वाली कंपनी को ही पता था हमारे यहाँ मेन और मटेरियल जर्मनी से आएंगे। सब बढ़िया चल रहा था।
तभी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो गई और आपको पता नहीं होगा, but Germany and Britain were on the opposite sides. आपने कहा मैम ठीक है, ऑपोजिट साइड्स में थे ये लोग। फिर क्या हुआ मैम? अब रेगुलर बेसिस पे जैसे मेन और मटेरियल आया करते थे वैसे ही आ रहे थे कहीं ना कहीं। डैमलर ने अपने मेन और मटेरियल भेज दिए और पानी के रास्ते से जा रहे, बीच में बम चल रहे हैं, बीच में एकदम विस्फोट हो रहे हैं, अरे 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 हमें बचाओ, अरे हमें छोड़ो। और वो लोग पहुंच गए ब्रिटिश पोर्ट तक। वहां पे ऑफिसर्स खड़े थे पोर्ट पर ब्रिटिश के। उन्होंने कहा किधर? कह रहे हैं अंदर तो आपकी कंट्री में। उन्होंने कहा नहीं, अलाउ नहीं करेंगे, अभी वॉर का टाइम चल रहा है, हम आपको अलाउ नहीं कर सकते। डैमलर वाले कह रहे हैं अरे कमाल कर रहे हो भाई साहब, हम इतने सालों से आ रहे हैं, रेगुलर आते हैं, आपके यहाँ क्या बात करते हैं, हम कौन से बम लाए हैं? हमने कि आप बम लाए नहीं हो, पर आप बम ला सकते हो। आप आज मेन लाए हो, हो सकता है ये कल को आर्मी मैन हो, हमारे देश के लिए खतरा हो जाएगा। इनका दिमाग खराब हो गया, इन्होंने कहा कोर्ट चलो, कह रहे हैं कोर्ट चलो। कोर्ट पहुंचे एंड the court said, ध्यान से सुनिएगा, क्या कॉन्टिनेंटल और डैमलर ने कोई प्रकार का फ्रॉड किया है? नहीं। जैसे जोन्स वर्सेस लिपमैन या आरजी फिल्म्स लिमिटेड में फ्रॉड करने की कोशिश करी जा रही थी, क्या यहां पे कोई प्रकार का फ्रॉड किया है? नहीं, कोई फ्रॉड नहीं है। कह रहे हैं मैम तो फिर क्या हुआ? कहीं ना कहीं मेरे बच्चों, कॉन्टिनेंटल के ऊपर से कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुआ और यह देखा गया कि पेरेंट कंपनी कौन है? डैमलर। और क्या ये इस समय दुश्मन बनी हुई है? क्या ये हमारे एनिमी कैरेक्टर है? The answer is yes. मैं ये नहीं कह रही कि आज कुछ गलत हो गया है, आज हो सकता है आपने वाकई में जेन्युइन मैन और मटेरियल भेजे थे, <coughs> सॉरी, बट कल को आप मेन की जगह आर्मी मैन और मटेरियल की जगह बम वगैरह भेज सकते हो। हमें डर लगता है, हमें नहीं पता आप क्या भेज दो। इस समय के लिए ये दोनों कंपनीज मानी गई सेम और दुश्मन मानी गई। आपने कहा मैम इसमें जीता कौन? कोई नहीं, क्योंकि जब कॉन्टिनेंटल के ऊपर से कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुआ तो पीछे डैमलर ही तो नजर आई, और डैमलर और कॉन्टिनेंटल को हमने कैसा माना? सेम। ओ my God, आप दोनों सेम हैं, आप दोनों सेम हैं, तो फिर हम कहीं ना कहीं कंपनीज को, इन कंपनीज को अलग कैसे माने? सेपरेट लीगल एंटिटी टॉपिक को खत्म किया गया फॉर the time भी, और ये दिक्कत सिर्फ और सिर्फ कब तक के लिए? जब तक वॉर चल रही है। जैसे ही वॉर खत्म हो जाएगी इनको हम वापस से अलग से ट्रीट करेंगे, पर during war these companies shall be considered as one. तभी तो आप देखो जब इंडिया का चाइना के संग बहुत खराब रिलेशनशिप्स हो जाते हैं, वॉर जैसी सिचुएशन हो जाती है, तो कहते नहीं है चाइना का सारा सामान इंडिया में आना बैन कर दिया जाएगा। रीजन क्या है उसका रीजन? यार हमें इस बात का डर है कि तुम जो कल खिलौने भेजोगे, क्योंकि वॉर का टाइम चल रहा है, तुम बम पटाखों की जगह एक्चुअल बम भेज सकते हो और हमें वो नुकसान चाहिए नहीं। उन कंपनीज में जॉन वर्सेस लिपमैन या आरजे फिल्म्स में क्या हो रहा था, ऑलरेडी फ्रॉड हो रहा था। यहाँ फ्रॉड की कोई बात नहीं है, यहाँ किस चीज की बात है, एनिमी कैरेक्टर की। मैं अगर आपको बोलूं एक बात सुने, मस्त डायग्राम है ना ये। There are two cases, main cases of lifting of corporate veil. पहला फ्रॉड, दूसरा एनिमी कैरेक्टर। क्लियर है, समझ में आता है अपने को? ये मैंने आपको डिटेल में केस स्टडी कर दिया। कह रहा मैम आप डायग्राम तो कुछ भी कहो बड़े कमाल के बनाती हो। ओके thank you. क्या करें, अपने आप से ही बातें करनी पड़ती हैं। चेक कर लें, 1916 का केस है, ठीक है, ईयर मत याद करिए आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है। It was held a company will be regarded as having enemy character if the persons having de facto control of its affairs. De facto means पीछे से आप चुपके से कंट्रोल कर रहे हो, ओरिजिनली दिख रहा है कि आप कंट्रोल कर रहे हो। Are resident in an enemy country or whatever they may be, are acting under the constructions from behalf of the enemy country, right? So ये मैंने आपको डिटेल में कराया है, इन्होंने तो बहुत छोटा सा दिया हुआ है, मैंने आपको ओरिजिनल केस स्टडी बताई। डैमलर कहाँ? जर्मनी में। कॉन्टिनेंटल कहाँ? ब्रिटेन में। कहीं ना कहीं वो आपस में क्या करते थे, ट्रेडिंग करते थे, सामान डैमलर से आता था। वॉर के टाइम में भी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे भी सामान आने लगा, तो हमने मना कर दिया कि भाई साहब अभी के लिए ये सामान नहीं आएगा, क्योंकि आप दोनों कंपनीज अलग अलग नहीं, एक ही हो, कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट किया जाएगा, भले ही आप हमारी कंट्री में इनकॉर्पोरेटेड हो। So Continental despite being in British and Daimler despite being Germany were considered to be the same company. ठीक है, आपने कि मैम गॉट it, बिल्कुल ठीक है। अब अगला मस्त केस स्टडी सुनिएगा, सर डिनशॉ मेनेकजी पिटीशन। कह रहे हैं मैम अगर इसका भी डायग्राम हो जाए ना तो मजा ही आ जाए। ओके एज you से, तुम कहो तो सही, तुम्हारे लिए जान दे दूंगी मैं, और कहो तो तुम्हारे लिए जान ले भी लूंगी। कह रहे हैं मैम इंस्टीट्यूट वालों का कुछ किया जा सकता है क्या? नहीं रे नालायको, इंस्टीट्यूट वालों का कुछ नहीं किया जा सकता, उनको तो अगर हमें हराना है ना तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा। कह रहे हैं मैम हम बहुत सारा पढ़ने को तैयार हैं। ओके, आप देख रहे हो इसकी आंखें कितनी बड़ी बड़ी। कह रहे हैं ये इसके दांत क्या है मैम? ये इसके दांत है, ये डेंजरस आदमी है, चालू खोपड़ी है, और इसकी ये मिसेस है, ये भी। कह रहे हैं तो मासूम लग रही है मैम। अरे कोई मासूम नहीं है। सुनना, landmark case study, sir Dinshaw Maneckji Petition, famous case study है, सुनिएगा। ये भाई साहब के पास बहुत पहले, करीबन 100 साल पहले, 1925 के आसपास 10 लाख रुपए की इनकम हुआ करती थी करीबन करीबन। Can you imagine 10 lakh रुपए उस जमाने में? फ्रॉम वेरियस सोर्सेस, कई कंपनीज से इन्हें डिविडेंड मिलता था, शेयर्स खरीदे हुए थे, कई कंपनीज की तरफ से इंटरेस्ट वगैरह मिलता था इन्हें, तो ऐसे करके इनके पास बड़े सारे पैसे आ रहे थे। उस जमाने में टैक्स बहुत ज्यादा लगा करता था, तो इन्होंने सोची क्यों ना मैं एक काम करूं, टैक्स बचा लूं। इन्होंने बड़े स्मार्टली 4 प्राइवेट कंपनीज खोली। पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, 4 नकली कंपनीज। और चारों कंपनीज की एक खास बात थी, चारों ही शैम थी। एक्चुअल में इनका कोई बिजनेस नहीं था। कह रहे अच्छा सब नकली हैं, हाँ सब नकली कंपनीज। आपने कहा ओके। इनका एक विश्वास माने ये कंपनीज एक ही जगह एक ही ऑफिस में थी, 4 कंपनी एक ही ऑफिस में यो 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 करके बंद थी। ये सिर्फ ऑन पेपर्स एग्जिस्ट करती थी और कैसे भी एग्जिस्ट नहीं करती थी, कोई बिजनेस नहीं था। ये कंपनी बनाई इसलिए गई थी ताकि मिस्टर दिनशॉ अपने 10 लाख रुपए थोड़े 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 ट्रांसफर कर दें, और क्योंकि थोड़े थोड़े पैसों पे कंपनी के प्रॉफिट्स दिखेंगे, वो उस पर कहीं ना कहीं टैक्स नहीं लगता, तो ये बच जाएंगे टैक्स देने से। दूर से इनकी ये चालूपंती देख रहे थे टनटना आईटीओ ऑफिसर, आईटीओ ऑफिसर दूर से देख रहे थे, देखो देख रहे हैं, टकटकी बांध के देख रहे हैं, कह रहा ये दिनशॉ कर क्या रहा है। आईटीओ लिख देती हूँ, इनकम टैक्स ऑफिसर। वो पहुंच गया, उसने कहा हाँ भाई साहब, सर दिनशॉ। कह रहे हैं हाँ जी। हमने कहा क्या कर रहे हो? कह रहे हैं कुछ नहीं जी। कह रहे हैं इनके पास प्रॉफिट्स कैसे आ रहे हैं? कह रहे हैं कंपनी के प्रॉफिट्स हैं, जाके देखो तो कंपनी में कोई धंधा नहीं है एक्चुअल में। कह रहे हैं अरे हमें क्या पता कंपनी के प्रॉफिट्स हैं, हमें कैसे पता होगा, company separate from a separate legal entity. हमने कि भाई साहब इतने शातिर मत बनो। ये चारों कंपनीज को आईटीओ ऑफिसर ने कोर्ट पहुंचाया, सर दिनशॉ के ऊपर केस किया, एंड ये चारों की चारों कंपनीज पता चली शैम है, फ्रॉड पर्पस के लिए है, कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट किया। टन टना टना।
टन टना टना, ये पर्दा उठा और पीछे कौन नजर आए? सर डिनशॉ और मिसेस डिनशॉ, जिनका पर्पस ये कंपनीज खोलने का बिजनेस करना था या फ्रॉड करना था। कह रहे हैं मैम ये एक तरीके का फ्रॉड है। मेरे बच्चों इन वर्ड्स को ध्यान से सुनिएगा। It is called as avoidance of tax, या आप कह सकते हो टैक्स इवेजन। ये इनका पर्पस था, which is obviously equals to fraud. Corporate veil lift हुआ, चारों कंपनीज के पीछे कौन नजर आया? Sir Dinshaw. Got it everybody? समझ में आया? ये केस स्टडी आपके पहले भी था, एंट्रेंस में भी और इसमें भी है। We are okay with this? आपने कहा एब्सोल्युटली लवली मैम। मैं आपके संग एक बार बात कर लूं, केस स्टडीज ना करने इंपॉर्टेंट होते हैं यार, एग्जाम में रेफरेंस पर्पस के लिए कह लो या कभी कभी पूरी कहानी समझ लो। सबसे पहले है सैल्मन वर्सेस सैल्मन, जिसमें ये टर्म कॉइन हुआ है। फिर we did आपका जोन्स वर्सेस लिपमैन, जिसमें कहीं ना कहीं फ्रॉड हुआ था, कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुआ था और लैंड का केस था। थर्ड आरजी फिल्म्स लिमिटेड, वही अमेरिकन और ब्रिटिश कंपनी वाला केस, इसमें भी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुआ था। Sir Dinshaw Maneckji petition, tax evasion का पर्पस, इसमें भी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुआ था। और डैमलर वर्सेस कॉन्टिनेंटल, इसमें थोड़ा अलग केस, एनिमी कैरेक्टर की बातचीत, और इसमें भी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हुआ था। क्लियर है अपने को? ये केस स्टडीज मैंने आपको अभी कराई है कॉर्पोरेट वेल टॉपिक में। क्लियर है ना ये? कूल। Then आगे बढ़ते हुए वोडाफोन केस एक्चुअली काफी फेमस केस है, आप डिटेल में इसे टैक्स में करोगे और हो सकता है अब सिलेबस में भी ना हो। रीजन 2015 का केस है, एक बार का वन टाइम था, इसके बाद इवन लॉ चेंज हुआ था। You remember Vodafone का नाम पहले हच हुआ करता था, तो उसकी वजह से हच ने बेचा अपना पूरा ये सारा बिजनेस वोडाफोन को, एंड उसमें इंडिया में टैक्स नहीं लगा because of whatsoever reasons. तो आप देखिएगा मेन बात क्या थी इसमें, 6 फैक्टर्स ये पता करने के कि वेदर कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट होना चाहिए, ट्रांजैक्शन नकली है, बोगस है या फिर एक्चुअल है। देखिए first, the concept of participation in investment, actual में किसने कितना इन्वेस्ट किया है। Best example RG films limited, actual में तो 90% अमेरिकन होल्ड करते हैं यार, तो आप क्या बात कर रहे हो, कमाल की है कि नहीं है। Next, the duration of time during which the holding structure exist, कितने टाइम के लिए ये बिजनेस ऐसा चल रहा है। The period of business operations in India, क्योंकि इंडिया से रिलेटेड मैटर था। The generation of taxable revenue, क्या इंडिया में टैक्स लग रहा है, सर दिनशॉ मानेकजी जैसा case. The timing of the exit, कब जा रहे हैं इंडिया को छोड़ के। And the continuity of business on such exit, क्या आप इंडिया छोड़ के जा रहे हो कहीं और बिजनेस करने या पूरी तरीके से बंद कर रहे हो। ये केस अगर मैं आपसे अब बात करूं तो एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट नहीं है, इस पे अब क्वेश्चंस नहीं आते हैं, तो just have a reading of the same and आगे बढ़ जाइएगा, ठीक है। हर चीज इतने अच्छे से वो करने का जरूरत नहीं है। हाँ, अब ये अगला वाला केस सुनिएगा, Workman Associate Rubber Industries versus its workman. नाम इसका बड़ा सा लग रहा है, आप चेक करके देखिएगा। Workman employed in Associate Rubber Industries Limited Bhavnagar versus the Associate Rubber Industries Limited. Simply आप कह सकते हो कंपनी और वर्कर्स की आपस में लड़ाई थी। भावनगर एक जगह है गुजरात में, ठीक है, सो गुजराती के लिए, गुज्जूस के लिए बहुत सारा प्यार एंड सबके लिए प्यार वैसे, ठीक है। एंड इस केस में क्या हुआ था सुनिएगा, मस्त केस स्टडी है। वर्कर्स बेचारे दिन रात काम किया करते थे और उनको इस बात का प्रॉमिस किया गया कि अगर इस साल आपने हमारे पैसे प्रॉफिट्स बढ़वाए तो हम आपको प्रॉफिट लिंक्ड बोनस PLB देंगे। उन बेचारों ने खुशी खुशी और काम करना स्टार्ट कर दिया, दिन रात मेहनत करे जा रही हैं। प्रॉफिट्स 2 टाइम्स 3 टाइम्स बढ़ भी गए कंपनी के। In the year end company ने क्या किया स्मार्टली, वो पैसे एक ट्रांसफर कर दिए एक अपनी दूसरी शैम कंपनी को, अपनी सब्सिडरी को। एक कंपनी खोली, उसमें वो पैसे जो भी प्रॉफिट्स हुए वो सब ट्रांसफर कर दिए और कहा हा हा हा, हम पे तो है नहीं कोई प्रॉफिट्स, आपने कोई प्रॉफिट्स नहीं करवाए, जाओ यहां से, कोई बोनस नहीं मिलेगा। वर्कर्स दुखी थे और दुखी हो गए, रोना शुरू कर दिया। कुछ ने तो इतना रोया कि पूरा का पूरा वहां पानी भर गया।
वर्कर्स ने डिसाइड किया कोर्ट चलेंगे और देखेंगे ये कंपनी झूठ बोल रही है कि नहीं। The court decided in favour of the workman. उन्होंने सारा डिसीजन वर्कर्स के फेवर में दिया। वो जो सब्सिडरी कंपनी खोली थी उसके ऊपर से कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट करना पड़ा और पीछे नजर आई कौन? कह रहे मैम पीछे नजर आए एसोसिएट रबर और उनके लोग, उनके मेंबर्स, डायरेक्टर्स जो फ्रॉड करना चाहते थे। वो आपका जो भी बोनस बनता था वो वर्कर्स को दिया गया। क्या ये फ्रॉड का एग्जाम्पल है? हाँ मैम। क्या वो लोग अपना जो लीगल ऑब्लिगेशन है, लीगल काम है कि कंपनी को बोनस देना चाहिए, जो प्रॉमिस किया है वो पूरा करना चाहिए, क्या आप उसी से मुकर रहे थे? हाँ जी। तो कहीं ना कहीं क्या उनको देने पड़े कहीं ना कहीं पैसे? यस मैम। आप चाहें तो चेक कर सकते हैं इसे, मैंने सिंपल भाषा में आपको समझा दिया है। सो एम्प्लॉयज जो हैं ये आपके कहाँ के थे? वर्कमैन जो हैं, they are of Associate Rubber Industries Limited versus its, ठीक है, हेडिंग में आपके है avoidance of welfare legislation. Sorted everybody? Great. Next, ये अब कई सारे केस स्टडीज दिए हुए हैं, ठीक है, सारे नहीं करने की हमें जरूरत है, फिर भी कर लेते हैं। इसका नाम एक्चुअली बहुत पॉपुलर है, Kapila Hingorani versus state of Bihar. Bihar का केस है 2003 का। In this case petitioner जो अप्लाई करता है, पिटीशन डालता है, केस करता है, हैड एलिज्ड, उसने इल्जाम लगाया था that the state of Bihar had not paid the salaries to its employees in public sector undertakings for very long period, resulting in starvation deaths. Oh my God. ये कपिला हिंगोरानी ने केस किया and said that you know Bihar state ने, गवर्नमेंट ने जो PSUs हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं, उनके वर्कर्स को सैलरी नहीं दी, जिसकी वजह से वो लोग मर रहे हैं literally. But the respondent took the stand that most of the undertakings were incorporated under the provisions of Companies Act 1956, क्योंकि तब वही लगता था। Hence the rights of the shareholders should be governed by the provisions of Companies Act and the liability of the PSUs should not be passed to the state government. कह रहे हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग पे कंपनीज एक्ट लगता है, तो इसमें स्टेट गवर्नमेंट क्या करे, मुझे बताइए क्या हुआ फिर। The court observed that the state may not be liable in relation to the day-to-day functioning of the PSUs, but its liability will arise on its failure to perform the constitutional duties and the functions of these undertakings. The inhibition against deprivation of life extends to all the limits. The court said, normally Bihar government का इसमें liability नहीं आता, रोजमर्रा में उनका कोई काम नहीं है, बट जब ऐसी सिचुएशन आ जाए और PSUs अपने ही वर्कर्स को पैसे ना दें और वो बेचारे मर रहे हों, It is the responsibility of the state government to look into the matter and Kapila Hingorani won the case. भुखमरी से मर रहे हैं यार वर्कर्स, पीएसयू में काम करने वाले, और आप कह रहे हो नहीं गवर्नमेंट का इसमें कोई रोल नहीं है। पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग किसको बिलोंग करते हैं मुझे बताइएगा। Obviously they belong to the state governments and the central government, so you can not deny your liability. आपने कहा मैम इसमें फाइनली क्या हुआ, कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट किया? यस, कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट किया। और पीछे कौन नजर आया पीएसयूज के? State of Bihar, Bihar government नजर आई। It's a very heart touching case study आप कह सकते हैं, ठीक है। इन्होंने कहा एक छोटी सी बात है, अगर स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हैं, छोटी छोटी कंपनीज हैं और वो फ्रॉड कर रही हैं तो उनके ऊपर भी कॉर्पोरेट वेल उनका भी लिफ्ट किया जा सकता है, ठीक है। That's it, यहीं तक हमारा कॉर्पोरेट वेल टॉपिक है। ऑलराइट, तो हमने यहां तक की तो बड़ी तरह तरह की बातें कर ली। अब मैं कंपनीज एक्ट की तरफ आगे बढ़ती हूँ। हमने बहुत सारे डॉक्ट्रिन्स कंप्लीट करे, हमने कॉर्पोरेट वेल की बात करी, हमने तरह तरह के केस स्टडी की बात करी। केस स्टडी नाम याद करने का सबसे अच्छा तरीका है बार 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 रिवाइज करते जाओ। Jones versus Lipman, Salmon versus Salmon, आपके इस तरीके के नाम बोलते चले जाइए। Associate Rubber Industries versus its workman, ऐसे करके नाम याद हो जाएंगे। आपने कहा मैम ये बताओ किस तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं। देखो यार, ये तो हमें समझ में आ ही गया है कि कंपनीज एक्ट कंपनीज पे एप्लीकेबल है। इनफैक्ट सेक्शन 1 जो है कंपनीज एक्ट का, वो भी यही कहता है कि यार Companies Act shall be applicable to all the companies, and आज की डेट में ऐसी कोई कंपनी नहीं जो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं। इनफैक्ट मैं आपको एक मस्त बात बताती हूँ, सेक्शन 220। आपने कहा मैम बताओ, अच्छा इसको थोड़ा सा कम करते हैं क्योंकि मेरे को ना आपको एक आध शॉर्टकट्स कराने हैं और आप मेरे को जरूर से बताना कि शॉर्टकट्स से हमें फायदा होता है कि नहीं, because यार शॉर्टकट्स तो रामबाण चीज होती है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। पेन कहां गया मेरा, तो बताएंगे, ठीक है। आपने कहा मैम ओके, तो आपको ये बात तो मैंने जो आपको समझाने की कोशिश करी कि Companies Act is applicable on all companies, ठीक है, ये बात समझ में आती है। आपने कहा हाँ मैम समझ में आती है, महावाहियात हैंडराइटिंग आपकी, पर हमें ये बात समझ में आती है, ठीक है। अब मेरा आपसे एक सवाल है, आपने कहा मैम पूछो जी, जो कंपनीज 2013 से पहले इनकॉर्पोरेटेड है, टाटा हो, बिरला हो, आपके रिलायंस हो, ये सब 2013 से पहले की कंपनीज हैं। आपने कहा हाँ मैम, क्या ये भी कंपनीज एक्ट में कवर की जाएंगी? The answer is very much yes, yes, क्योंकि सेक्शन 220, मेरे संग बोलेंगे 220, 220, 220 नहीं 220 बोलो। देखो यार पढ़े लिखे लोग इसको ऐसे बोलते हैं, As per section 2 clause 20, ये क्लॉजेज हैं, सब सेक्शंस नहीं है, तो it is called as per section 2 clause 20 of Companies Act 2013। Company means a company which is incorporated under this act or under any previous company law। यानी जो भी कंपनीज 2013 के बाद इनकॉर्पोरेट होंगी वो तो इस एक्ट में कवर होंगी ही होंगी। इनफैक्ट जो इससे पहले किसी और company law में कवर होती थी 1956 में या उससे पहले की इंकॉर्पोरेटेड है, कहीं ना कहीं अब आपको कंपनीज एक्ट 2013 में पनाह जगह मिल जाएगी एंड आपको सबको गवर्न जो करेगा वो कंपनीज एक्ट 2013 है। आपने कहा मैम ठीक है, यानी सेक्शन 220 की डेफिनेशन अगर आप मेरे संग रिपीट करो, देखो घर में बैठे हो, ऑफिस में बैठे हुए हो, कहीं पर भी हो, रिपीट करना पड़ेगा। कंपनी का डेफिनेशन का सेक्शन है 220 and company means a company which is incorporated under this act और under any previous company law, यानी इस एक्ट में चाहे पुराने एक्ट में। आपने कहा मैम समझ गए, ये भी बात समझ में आई, यानी it is applicable on all the companies which are incorporated after 2013 and also on the companies which are incorporated before 2013. Yes or no? आपने कहा yes ma'am. Now I have a question, क्या मैम कंपनीज एक्ट बैंक्स वगैरह पर भी एप्लीकेबल होगा? बैंक क्या कंपनी है? कह रहे मैम हमें तो पता नहीं, हमने तो कभी देखा नहीं, हम तो जाते हैं कैश वैश पापा जमा कर देते हैं, हमें नहीं पता। It is limited word लगा है। कह रहे मैम इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये आपका कहीं ना कहीं कंपनी है। मस्त एग्जाम्पल देती हूं, एक और है, मुझे आपके शहर में नहीं पता इलेक्ट्रिसिटी कौन सप्लाई करता है, बट हमारे शहर में टॉरेंट पावर की इलेक्ट्रिसिटी आती है, यानी ये प्राइवेट लिमिटेड है, it is again a company. अगर वर्ड लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड लगा है, it is a company. आपने कहा मैम ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, चार बातें बताऊंगी आपको। Ready everybody? आपने कहा मैम रेडी। सुने, आपकी फर्स्ट, और ये सेक्शन 1 के इंट्रोडक्शन में ही दिए हुई हैं बातें। बैंकिंग कंपनीज आपकी अंडर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, ठीक है। इंश्योरेंस कंपनीज, इंश्योरेंस भी LIC जैसे आपका GIC, LIC का फुल फॉर्म है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, ठहरना, of India limited, that means it is a company. आपने कहा ओ my God ma'am हमें पता ही नहीं था। Insurance company under insurance act 1938, IRDA भी लगता है इनके ऊपर एक एक्ट है, insurance regulatory development authority act 1999। Third, Generation of electricity, generation and supply of electricity under Electricity Act 2003, 2003 का एक्ट है इलेक्ट्रिसिटी का, एंड स्पेशल एक्ट्स जो स्पेशली बनाए जाते हैं कुछ पर्टिकुलर कामों के लिए, राइट। ये चारों कैटेगरी भी आपकी, चारों की चारों, ये देखिएगा, they all are considered as companies, और इनके ऊपर कंपनीज एक्ट 2013 एप्लीकेबल है। कह रहे हैं मैम हम इसे याद कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा, शॉर्टकट करा रही हूं, ध्यान से सुनिएगा। BIGS, चार पहले लेटर, बी से बैंकिंग कंपनी, आई से इंश्योरेंस कंपनीज, जी से generation of electricity, generation and supply of electricity, and last S से स्पेशल एक्ट की कंपनीज। ये चारों के ऊपर, बिग्स के ऊपर कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल है। पर यहां पे एक पर है, बट अगर इनके ये स्पेशल एक्ट्स, ये जो स्पेसिफिक एक्ट्स हैं, अगर कुछ और बात करते हैं और कंपनीज एक्ट से वो इनकंसिस्टेंट है, यानी ध्यान से सुनना, कंपनीज एक्ट कह रही है लेफ्ट जाओ, ठीक है, ये भी कह रहे हैं, इनके रिस्पेक्टिव एक्ट्स भी कह रहे हैं लेफ्ट जाओ, तो ऑब्वियसली हम कह देते हैं कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल है, ठीक है। मान लो इनके स्पेसिफिक ये जो एक्ट्स हैं वो साइलेंट है, कुछ बोल नहीं रहे हैं किसी चीज के बारे में, पर कंपनीज एक्ट कहता है नहीं ये एप्लीकेबल होगी चीज, तो भैया एप्लीकेबल करा देंगे, वही हमने अभी बात करी। बट अगर मैं आपसे कहूं कहीं ना कहीं कि यार बिग्स कुछ और कह रहा है, कंपनीज एक्ट कुछ और कह रहा है, तो फिर जो बिग्स है यानी banking act, insurance act, generation आपका इलेक्ट्रिसिटी एक्ट, ये सब जीत जाएंगे ओवर कंपनीज एक्ट। यानी अगर कोई प्रकार की इनकंसिस्टेंसी आती है, इनकंसिस्टेंसी का मतलब हुआ बैंकिंग कंपनी को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अलग तरीके से बनाने होते हैं। एग्जाम्पल ले रही हूं, कंपनीज एक्ट अलग तरीके से बनाने को कहती है, अगर ऐसा क्लैश आया तो बैंकिंग कंपनीज अपने लिए कहीं ना कहीं बैंकिंग एक्ट को ऊपर रखेंगे। और इस चीज को भी याद रखना बड़ा आसान है, ध्यान से सुनिएगा। ये अगली बात हुई सीक्रेट बात, और ये आपकी मेरी सीक्रेट बात ही है, जरूर से कहीं ना कहीं बाकी लोगों को बताइएगा और एकदम धांसू अपनी इज्जत रेपुटेशन बढ़ाइएगा, ठीक है। BIGS is bigger than Companies Act 2013। मस्त बात।
कह रहे हैं मैम बिग्स बड़ा है, एग्जैक्टली बिग्स बड़ा है। जब तक सब कुछ सही है, सेम सी बातें हैं, या कहीं ना कहीं कोई लड़ाई नहीं है, या कंपनीज एक्ट बोल रहा है और इनके रिस्पेक्टिव एक्ट्स चुप है, तो कंपनीज एक्ट लगेगा। बट अगर बैंकिंग एक्ट कुछ और कहता है, इंश्योरेंस एक्ट कुछ और कहता है, कंपनीज एक्ट कुछ और कहता है, तो इनके ऊपर अपनी रिस्पेक्टिव एक्ट्स एप्लीकेबल होंगे। कंपनीज एक्ट उसमें एक कदम पीछे ले लेगा। आप देखिए, ये जरूर से बना लीजिए, ठीक है, जरूर से ये बनाना मैंडेटरी है। देखो यार, हर चीज के लिए यूट्यूब पे और चीजों पे डिपेंड नहीं करेंगे, अपने हाथ में भी पेन कॉपी रखेंगे, क्योंकि यार in the end of the day exam में ये सब आपके काम आएगा। आपके खुद के सेल्फ नोट्स होने चाहिए कि मैम ने देखो ये पढ़ाया था हमें यूट्यूब पे, कभी एक दिन ये वीडियो लिया था और देखो हमने ये शॉर्टकट कर लिया था। आप जब कहते हो ना कि थ्योरी याद करना मुश्किल है, ये लीजिए आसान कर दी मैंने आपके लिए, हाँ या ना? ठीक है, आपने बना लिया होगा, मैं मान के चल रही हूँ, नहीं तो आप तो वीडियोस भी पॉज कर सकते हो आराम से, ठीक है। आइए मेरे संग, ये देखिएगा, ये पढ़िएगा। देखिए, according to section 1 of Companies Act 2013, this act extends to whole of India, पूरे इंडिया में एप्लीकेबल है, ठीक है, मान लिया हमने। Then it also applies to the following. First, companies incorporated under this act or under any previous company law. आप देखिए, इनफैक्ट आपको तो मेरे बच्चों सेक्शन भी आता है, करेक्ट है, so you know the section. Next, insurance companies, as far as the said provisions except are inconsistent with the provisions of Insurance Act. अगर inconsistency आई तो फिर इंश्योरेंस एक्ट जीत जाएगा, दोनों एक्ट्स का रेफरेंस है। Next, banking companies. Next, companies engaged in the generation और supply of electricity. Next, any other companies governed by any special act. Last बात सिंपल है, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट किसी को इंक्लूड या एक्सक्लूड करना चाहे एक्ट में से तो वो हमेशा कर सकती है। ये वाली बात ना बेटा हमेशा हर जगह आएगी, because central government in the end of the day is the supreme power when they have made this act, so it's absolutely okay. आपको तो इस पूरे पन्ने का, इस पूरे पेज का कुछ भी नहीं करना है, आपको शॉर्टकट याद है क्या कंपनीज एक्ट बिक्स पर एप्लीकेबल है, हाँ जी मैम। एंड कब तक एप्लीकेबल है? जब तक कंसिस्टेंसी है। अगर इनकंसिस्टेंसी आती है, लड़ाई है जाती है, तो बिग्स जीत जाएगा क्योंकि वो बिग्स है, ठीक है। सो ये मैंने आपको याद करा दिया है कहीं ना कहीं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आइएगा मेरे संग, और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और ये अलग टाइप की बात है बिल्कुल पूरी तरीके से। मैं आपको बताऊं, कंपनीज एक्ट वैसे तो आपको पता ही है कि कहीं ना कहीं बात करता है सिर्फ और सिर्फ आपकी कंपनीज का। आपने कहा हाँ जी मैम बिल्कुल। हाउएवर इसका एक सेक्शन है, ठीक है, और इसमें ना क्वेश्चन आ जाता है, मैं आपको एग्जाम का क्वेश्चन भी अभी की अभी करवा देती हूँ, ठीक है। There is a section called as section 464 of Companies Act, ठीक है। टोटल सेक्शन 470 है और बिल्कुल आखिर की तरफ, <clears throat> बिल्कुल लास्ट की तरफ इसमें एक सेक्शन है 464। आपने कहा okay ma'am. And this section is actually not applicable to company, it is a section for partnership firm. ये हमेशा से ऐसी रहा है, पहले कंपनीज एक्ट 1956 में था, अब कंपनीज एक्ट 2013 में। आपने कहा मैम मिनिमम पार्टनरशिप फर्म में कितने पार्टनर्स चाहिए होते हैं? The minimum partnership firm में पार्टनर्स रिक्वायर्ड are 2। आपने कहा मैम ठीक है, ये बात जो दो वाली बात है ये तो पार्टनरशिप एक्ट 1932 में लिखी हुई है, पर जो मैक्सिमम पार्टनर्स की बात है in a partnership firm that is right now 50। The highest number in partnership firm partners जो हो सकते हैं वो 50 हैं। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, यहां पे इसकी एक अपर लिमिट भी दी हुई है और उस अपर लिमिट का आपको प्रैक्टिकली कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना है। कह रहे हैं मैम क्यों? ये अपर लिमिट दी हुई है कि कल को जाके अगर कुछ चेंजेस करेंगे हम, 50 लोगों की पार्टनरशिप बढ़ाई हमने तो <coughs> बहुत इजीली हम उसको 100 तक ले जा सकते हैं, मतलब काम आसान होगा पार्लियामेंट का ये करने का। पर आपसे अगर कोई पूछे राइट now current figure कितना है पार्टनरशिप में, the current figure is 50, ठीक है। हायर अपर लिमिट जो मेंशन्ड है वो 100 है, पर हम अभी 100 नहीं मानते हैं, अभी हमारी 50 की लिमिट है, राइट। कभी बढ़ेगी 50 से 60 या 70, आराम से 100 तक तो बता दिया जाएगा, ठीक है। अब इसमें अगली बात सुनिएगा, ये मैक्सिमम पार्टनर्स की बात जो है ये लिखी हुई है सेक्शन 464 में कंपनीज एक्ट के, और इन्होंने साथ में एक बात और कही है बेटा, इसमें सिर्फ और सिर्फ मेजर पार्टनर्स कवर होते हैं, यानी जिनकी उम्र 18+ है। जो माइनर हैं, जो छोटे बच्चे हैं, घर के बच्चे हैं, अगर वो इसका हिस्सा होते हैं तो हम उन्हें काउंटिंग में नहीं लेते। कह रहे हैं मैम एग्जाम्पल दो, हमारे पास 50 मेजर है और 10 माइनर बच्चे हैं एक पार्टनरशिप फर्म में। आपके हिसाब से हो सकता है ये टोटल 60 हो, पर सेक्शन 464 के हिसाब से ये टोटल 50 ही बैठेगा। आपने कहा मैम ठीक है, ये बात भी हमें समझ में आ गई कि मेजर लोगों को काउंट करना है, माइनर को नहीं। एग्जैक्टली। आपने कहा मैम ठीक है, सॉर्टेड हो गया, ये भी हमारा सॉर्टेड हो गया। अब आप क्या बताने वाले हो कहीं ना कहीं, अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता रही हूं। अगर किसी दिन if this limit crosses, 50, यानी अगर किसी दिन मेजर पार्टनर्स की 50 मेजर क्रॉस हो गए, है ना, ये फर्म बेटा इलीगल मान लिया जाएगा। मजाक नहीं कर रही, इलीगल बहुत बड़ा वर्ड होता है, बहुत बड़ा वर्ड, बहुत बड़ा वर्ड, इलीगल डिक्लेयर कर दिया जाएगा। पार्टनरशिप फर्म बंद करी जाएगी और बकायदा पेनल्टी जो लगेगी सो अलग, पर पर्सन 1 लाख तक की पेनल्टी लग सकती है। इमेजिन, इमेजिन ये बात चल रही है। और उसके बाद इन्हें पार्टनरशिप फर्म बंद करना पड़ेगा। ये ऐसे नहीं कर सकते आप ये कहो कि मैं हमारे उस एक्स्ट्रा आदमी को जो ज्यादा जना आ गया था उसको हटा दो, कहीं ना कहीं तो काम बन जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ठीक है, एवरीबॉडी अंडरस्टूड? आपने कहा मैम मैम हमें इसके ना कहीं ना कहीं आप और वापस से बता दो। ओके, मैं तो आपको इस क्लास में पढ़ाती भी हूं और रिवीजन भी करा देती हूं। सेक्शन 464 किस चीज का, किस चीज का जल्दी से बताएंगे। आपने कहा मैम सेक्शन 464 पार्टनरशिप के लिए है। किस एक्ट में दिया है? कंपनीज एक्ट में। Right now current limit maximum partners की कितनी है? 50। अपर लिमिट कितनी है? 100। उसका हमें क्या करना है? कुछ नहीं। 50 मेजर है या माइनर भी है? मेजर। माइनर कितने भी हो फर्म में कोई फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट, अगर ये लिमिट किसी दिन भी क्रॉस हो गई तो आपका फर्म क्या मान लिया जाएगा? इलीगल। क्या फर्म बंद करना पड़ेगा? हाँ। क्या पनिशमेंट भी है? हाँ। पर पर्सन कितनी penalty maximum per person? 1 lakh rupees. और इसमें इन्होंने जो एग्जाम में क्वेश्चन दिया था वो सुनिएगा। ऐसा हो सकता है कई बार बेटा कि ये ऐसे कह दें आपको कि there are two HUFs, Hindu undivided families. एक है लेट से राम HUF और लेट से दूसरी है आपकी राजा HUF, और ये दोनों HUF combine होना चाहते हैं, अपने धंधा साथ में करना चाहते हैं एंड ये खोलना चाहते हैं एक पार्टनरशिप फर्म। अब आपको एक बात तो पता होगी बेटा, HUF में क्या है, कितने भी लोग हो सकते हैं, घर परिवार में जितने लोग हो सब उसके HUF का हिस्सा है, माइनर भी होते हैं। पर पार्टनरशिप फर्म में मैंने आपको अभी अभी एक बात समझा दी कि मैक्सिमम लोग हो सकते हैं 50। आपने कहा हाँ जी मैम, अब क्या किया जाए इसमें? कहीं ना कहीं कोई बात नहीं है, आपको ये बात ध्यान रखनी है कि इनके कंबाइन होके लोग 50 मेजर से एक्सीड ना करें। अगर करेंगे तो वो पार्टनरशिप बन नहीं पाएगी, इलीगल कंसीडर की जाएगी। कह रहे हैं मैम और इलेबोरेट करो, ठीक है यार, ये देखिएगा, मैंने कहा राम HUF में 24 मेजर है और 10 माइनर है, जबकि राजा HUF में 12 मेजर हैं और 4 माइनर हैं। आपने कहा मैम ठीक है, अगर हम टोटल देखें तो आप मुझे बताएंगे इसका टोटल कितना होगा? इसका टोटल होगा 36 मेजर, 14 माइनर। हमें माइनर काउंट करने नहीं है, हमारे लो हुए टोटल 36। अभी भी स्कोप है, कहां चला गया ये देखिए, अभी भी स्कोप है, हम इसमें और लोग भी बढ़ा सकते हैं क्योंकि माइनर तो काउंट होंगे ही नहीं। क्या ये बात क्लियर है अपने को? आइए वापस सेक्शन पे आते हैं। देखिए, the Companies Act 2013 is not applicable to unincorporated companies. ये बात तो हमें पहले ही समझ में आ गई है, इनकॉर्पोरेटेड होना मैंडेटरी है। Then उसके बाद आप आइएगा, by virtue of section 464 of Companies Act 2013 read with rule 10, आप रूल छोड़िए, परेशान होने की जरूरत नहीं है। No association or partnership consisting of more than 50 persons be formed for the purpose of carrying on any business that has its object, gain, purpose वगैरह वगैरह। The maximum number of prescribed persons which may be covered under this section shall not exceed 100. So अभी करंट फिगर क्या है? 50। ये मत कह देना बेवकूफ बनने में कि मिनिमम 50 मैक्सिमम 100, नालायकों ऐसी बात नहीं हो रही। It is maximum 50, upper limit अगर कभी बढ़ी और तो वो 100 तक शायद चली जाए। नेक्स्ट देखिएगा, in section 464 this does not apply in case of HUF carrying on the business whatever be the number of member। यानी अगर एक अपने अपने HUF businesses कर रहे हैं उसमें ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा ऑब्वियसली। ये एप्लीकेबल होगा तब जो मैंने आपको एग्जांपल्स दिया कि दो HUF combine हो जाएंगे और बनाएंगे पार्टनरशिप फर्म, तब एप्लीकेबल होगा, या एसोसिएशन बनाएंगे तब एप्लीकेबल होगा। परंतु अगर अपना खुद का HUF है जो हिंदू आपके एक्ट के हिसाब से चल रहा है, उसमें कितने लोग हैं उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। सो वन HUF जितने भी लोग डजंट मैटर, दो HUF combine करना चाहते हैं business for this partnership firm, फर्क पड़ेगा, ये सेक्शन लगेगा, right. In case of association of partnership if it is formed by some professionals, CA वगैरह की या CS वगैरह की partnership firm shall be governed उनके रिस्पेक्टिव एक्ट से, सो उसमें सेक्शन 464 एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। यानी पार्टनरशिप, नॉर्मल पार्टनरशिप पे 50 की लिमिट एप्लीकेबल है, हाँ। नॉर्मल HUF पे एप्लीकेबल है, नहीं। नॉर्मल प्रोफेशनल्स के पार्टनरशिप फर्म पे एप्लीकेबल है, नहीं। परंतु अगर दो HUFs मिलके कंबाइन होके फर्म बनाएं तो क्या ये सेक्शन एप्लीकेबल है? यस।
ये हमने मुद्दे की यहां पे बात करी है। लास्ट पैराग्राफ में देख लीजिए, पेनल्टी दी हुई है which may extend to ₹1 lakh, right. So इतनी पेनल्टी तक लग जाती है। क्लियर है? Very good. उसके बाद ये कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, डेफिनेशंस ऐसे आएगा नहीं यार, ठीक है, ये वाला टॉपिक। टाइप्स ऑफ डेफिनेशंस कैसी होती हैं, कुछ डेफिनेशंस होती हैं रिस्ट्रिक्टिव। रिस्ट्रिक्टिव वर्ड में लगता है आपका वर्ड मींस, मींस का मतलब हुआ बस यही है और कुछ नहीं है। एक्सटेंसिव वर्ड अगर लगता है तो एक्सटेंसिव में डेफिनेशन हो जाती है आपकी इंक्लूसिव, यानी बहुत सारी और चीजें आ सकती हैं, इंक्लूड वर्ड लगता है। सो मींस और इंक्लूड दो वर्ड्स का मीनिंग दिया हुआ है। अगर आप मुझसे एग्जाम पर्पस के हिसाब से पूछो, we don't have to do. Interpretation of statutes करके जो भी चैप्टर आता है आपका, मुझे पता नहीं है किस में आता है, जुरिस में आता है या किस में आता है, I don't know, but उसमें ये टॉपिक आपका कवर होता है। There is a topic, there is a chapter called as interpretation of statutes, so उसमें ये कवर हो जाएगा आपका, ठीक है, यहां कवर करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, बॉडी कॉर्पोरेट की एक छोटी सी डेफिनेशन दी हुई है। बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब है any company which is incorporated, चाहे इन इंडिया चाहे आउटसाइड इंडिया, बट ये कोऑपरेटिव सोसाइटी इंक्लूड नहीं करती है, and any other body corporate, यानी जो कंपनी नहीं है आपकी कहीं ना कहीं इस एक्ट के हिसाब से, वो इसमें कवर नहीं होते हैं। So body corporate includes companies in India, outside India, but cooperative societies या आप कह सकते हो जो other than these body corporates है, वो कवर नहीं होंगे, ठीक है। Again not an a very important definition. अब आप मेरे संग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आइएगा और एग्जाम में 3 नंबर का क्वेश्चन, 3 नंबर का अक्सर इन टॉपिक से, जो मैं आपका लास्ट टॉपिक स्टार्ट कर रही हूं ई गवर्नेंस, उससे आ जाता है। मेरी ना बात सुनिएगा ध्यान से, ठीक है, और ये बड़ा प्रैक्टिकल टॉपिक भी है आपके लिए अगर मैं आपसे बात करूं। सुने सुने देखें क्या होता है, ये मैं बेसिक बता रही हूं, ठीक है। इंडिया में एज पर कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, आप 3 चीजें कवर करोगे। लेजिस्लेचर जो लॉ बनाता है, एग्जीक्यूटिव जो उसे इंप्लीमेंट करता है, और जुडिशरी जो उसके मसलों को, केसेस को सॉल्व करता है, ठीक है। कंपनीज एक्ट में हमने जो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जैसी चीजें हैं, हमने उन्हें थोड़ा रिलैक्सेशन दिया है। हमने कहा देखो यार, लॉ मेकर तो आपके पार्लियामेंट हैं जिन्होंने ये एक्ट बना के दे दिया हमें, ठीक है। अब इसे इंप्लीमेंट करने का काम एमसीए का है, that is ministry of corporate affairs, और इनके अंडर में मिनिस्ट्री, इस मिनिस्ट्री के अंडर में आते हैं ROC, registrar of companies. Registrar of companies भी तरह तरह की रैंक्स होती हैं, असिस्टेंट रजिस्ट्रार, डेप्यूटी रजिस्ट्रार, ऐसे करके रैंक्स होती हैं। आरओसी के हेड एक बीच में और होते हैं, इनके बीच में वो कहलाते हैं RD, that is regional director, RDX नहीं, RD regional director, and so on. Company के जितने फॉर्म्स होते हैं, कंपनी का इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस होता है, कंपनी चलाने का काम होता है, डायरेक्टर्स आए गए, ऑडिटर्स आए गए, मीटिंग हुई, इन सब के फॉर्म्स जाते हैं और वो सारे फॉर्म्स कहीं ना कहीं आपके एमसीए की वेबसाइट पे अपलोड किए जाते हैं। मैं आपको आज वेबसाइट का नाम भी बताई देती हूं, www.mca.gov.in। आप चाहें तो इसे चेक भी कर सकते हैं, www.mca.gov.in, ठीक है। मैं आपको आगे जाके कभी ये खोल के भी दिखा दूंगी वेबसाइट, ठीक। इसके लिए आईडी पासवर्ड वगैरह क्रिएट करना पड़ता है। एंड हमारे यहाँ जो जुडिशरी है वो है NCLT, national company law tribunal, इसे प्यार से कहते हैं ट्रिब्यूनल। और इसके ऊपर एक और अथॉरिटी है NCLAT, national company law appellate tribunal, ठीक है, एपिलेट ट्रिब्यूनल। ये NCLAT supreme court से जस्ट नीचे है और सुप्रीम कोर्ट के तो बराबर कुछ हो ही नहीं सकता क्योंकि, एंड कंपनी से रिलेटेड जितने मैटर्स होते हैं, मसले होते हैं, वो आप इस जुडिशरी पे जाके सॉल्व कर देते हो, ठीक है। So we have three wings, parliament जिसने ये लॉ बनाया, एग्जीक्यूटिव जो इसको इंप्लीमेंट करता है and that is MCA, ROC, RD, and tribunal and appellate tribunal जिसमें आपके केसेस लड़े जाते हैं, ठीक है। ये देख लीजिए डायग्राम, सॉर्टेड। अब कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूं आपसे तो ये इसी बारे में बात है। MCA 21, MCA 21 number की नहीं है, it basically indicates कि कहीं ना कहीं 21st century के हिसाब से हमने ऑनलाइन स्मार्ट गवर्नेंस काम किया है। स्मार्ट का फुल फॉर्म दिया हुआ है जो इन्होंने डेवलप किया है खुद अपने आप से, simple, moral, Accountable, responsive and transparent, यानी स्मार्ट, जल्दी काम हो सके, अपने आप को चीजें फिल हो सके। मॉरल, ऑब्वियसली अब कहीं ना कहीं ब्राइबरी का सिस्टम खत्म हो जाएगा इसकी वजह से। अकाउंटेबल, आपने डॉक्यूमेंट्स भेजे, वो उनके पास अब पेंडिंग है, नहीं है, प्रोसेसिंग में है, कहाँ है वो। रिस्पॉन्सिव, जवाब आ जाता है, ईमेल जनरेटेड आपका आता है ना, this is a system generated email, वो। एंड ट्रांसपेरेंट, आपको सब पता है, कोई कागज कहीं छुपे हुए नहीं है। इसमें hardware, software, networking and re engineering सारी चीजें एप्लीकेबल हुई हैं एंड तब जाके ये सिस्टम MCA 21 generate हुआ है। एंड आप इतने लकी हैं, मैं आपको बता दूं कहीं ना कहीं हम थर्ड वर्जन वेबसाइट पे पहुंच चुके हैं। Now we have MCA V3 portal, version 3 portal, recent में अभी 2022 में if I am not wrong launch हुआ है एंड वो एप्लीकेबल है, उस वेबसाइट के थ्रू जाके काम होता है। So this MCA 21 is the executive team जो मैनेज करती है कंपनीज एक्ट को, कंपनीज एग्जीक्यूटिव, ठीक है। नेक्स्ट स्मार्ट प्रोजेक्ट है, 21st century का प्रोजेक्ट है, थर्ड वर्जन पे हम काम कर रहे हैं कहीं ना कहीं, राइट। आपने कहा मैम ठीक है। सो ये इसमें तरह तरह के लोग हो गए जो आपके अपॉइंटेड होते हैं। ROC मैंने आपको फुल फॉर्म बताया, registrar of companies. RD regional director जो ROC का हेड होता है। OL official liquidator जो कहीं ना कहीं आपके ऑफिशियल लिक्विडेटर्स अपॉइंट किए जाते हैं कंपनी के वाइंडिंग अप के टाइम पे। SFIO serious fraud investigation office, फिर से सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस, नाम से ही समझ में आ रहा है, सीरियस फ्रॉड्स पता करते हैं। NFRA national financial reporting authority, section 132 में आता है ये, और इसको हम करेंगे इवेंचुअली आगे जाके। एंड NCLT and NCLAT मैंने आपको बता दिया, national company law tribunal and national company law appellate tribunal, ठीक है। अपने को I think ये बात हमें समझ में आई होगी। कह रहे हैं हाँ जी मैम, बिल्कुल समझ में आ गई है हमें, ठीक है, ऑलराइट। तो अब जरा ROC के ऑफिस में घुस के देखते हैं कि ROC का ऑफिस किस टाइप का है। दो ऑफिसेज हैं obviously, front office and back office, ठीक है। फ्रंट ऑफिस आपका ऑब्वियसली वो जो पब्लिक के संग डील करता है, and in fact now we also have virtual front office. Virtual का मतलब क्या हुआ, जैसे आप और मैं, जैसे हम बातचीत कर रहे हैं वैसे ही ऑनलाइन आजकल सिस्टम हो गया है। आप तो बेसिक पॉइंट्स याद रखना, ROC के दो ऑफिस, फ्रंट ऑफिस जो पब्लिक डीलिंग करता है, आज के रेट में वो हो चुका है वर्चुअल फ्रंट ऑफिस, जिसको मैंने आपको MCA की वेबसाइट का नाम दिया हुआ है। देखिए देखिए जल्दी देखिए, www.mca.gov.in and इसमें सब कुछ ऑनलाइन आप काम करते हो PDF वगैरह के फॉर्मेट में, ठीक है। नेक्स्ट, रजिस्ट्रार्स फ्रंट ऑफिस, जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, उत्तर प्रदेश का ऑफिस जो है register front office that is in Kanpur, ठीक है। Uttarakhand and Uttar Pradesh share the same ROC, so उनका कहीं ना कहीं आप ऑफिस में जाके अगर कुछ काम कराना है तो आप वहां पे करवा सकते हो। हाउएवर अब तो आपको पता ही है कहीं ना कहीं सब कुछ ऑनलाइन हो चुका है, ठीक है। बैक ऑफिस जो है, आइए चेक करते हैं। बैक ऑफिस में जब पब्लिक डीलिंग नहीं होती, प्रोसेसिंग वगैरह का काम होता है, वो सब आपका बैक ऑफिस से होता है। आपने कहा मैम ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Now we have certified filing centre, ठीक है। सर्टिफाइड फाइलिंग सेंटर क्या चीज है, जल्दी बताओ, सोच पा रहे हो? Certified filing centre, obviously ma'am यहाँ पे ज्यादातर फाइलिंग होती होगी। यस, ई फाइलिंग का काम, कंपनी का नाम वगैरह फाइनलाइज करने का काम, वो सब यहाँ से होता है। CFC कहलाता है। इसका एज सच क्वेश्चन तो नहीं आएगा, बट हाँ ये रेफरेंस पर्पस के लिए जरूर आ सकता है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, आपका effective use of database MCA कर रहा है because of this online thing जो हमारे पास हो गई है। हमारे पास काफी सारी चीजें हैं जो ऑनलाइन में है। वेबसाइट है हमारे पास इन्वेस्टर्स के लिए, अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं इन्वेस्टर्स के लिए तरह तरह की। आपके CSR portal है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का पोर्टल है, सिक्योरिटी क्लियरेंस ऑनलाइन पोर्टल है, सिक्योरिटी वगैरह चेक करने के हिसाब से, कंपनी के हिसाब से डॉक्यूमेंट्स वगैरह, एंड ई सहज सेवा ऑफर्स हैं। ये एक्चुअली जो MCA 21 आया है ना बेटा, उसके तहत ये सारी बातें हैं कि हम आपके डेटाबेस जो आपसे इंफॉर्मेशन हमें आ रही है कंपनी से, स्टेक होल्डर से, वो सब इंफॉर्मेशन के थ्रू हमने उस इंफॉर्मेशन को कैसे चैनलाइज किया है। वेबसाइट बनाई है इन्वेस्टर के भले के लिए, इन्वेस्टर को एजुकेट करने के लिए, उनके लिए अवेयरनेस प्रोग्राम्स करने के लिए। हमने CSR, हम एक सेक्शन करेंगे आगे जाके बेटा 135, उसमें मैं ये कवर कराऊंगी। तो CSR portal है हमारे पास करने के लिए, सिक्योरिटी क्लियरेंस वगैरह मैनेज करने के लिए, ई सहज लाइक खुद अपने आप हेल्प कर सको आप डॉक्यूमेंट्स फाइल करने में। तो ये सारी सर्विसेज सिर्फ कंपनीज के लिए नहीं है, स्टेक होल्डर्स, स्टेक होल्डर्स word का मतलब हुआ government, share holders, debenture holders, banks वगैरह जो लोन देती हैं, क्रेडिटर, डेटर, कंपनी से रिलेटेड सारे लोग, एम्प्लॉइज सब, ठीक है। एंड ये सब आपके बेनिफिट्स दिए हुए हैं, ठीक है। आप चाहो तो इसका शॉर्टकट लिख सकते हो, बीम्स, बीम्स, BEEMS, BEAMS, beams आप कर सकते हो। देखें, better supervision and monitoring of compliance, क्योंकि काम आसान हो गया है, ऑनलाइन हो गया है। म्यूचुअली बेनिफिशियल सिस्टम, कंपनीज का भी भला होगा, स्टेक होल्डर्स का भी भला होगा, और सबसे बड़ी बात गवर्नमेंट का नजर रखना आसान हो जाएगा इन कंपनीज पर। स्पीड, जल्दी, transparency and efficiency, effective due diligence, यानी पहले से टेक केयर, प्रिकॉशनरी केयर ले पा रहे हैं। Efficient services by CS, CA professionals like you, and environment friendly, of course paperless offices हो जाते हैं। ये बेनिफिट्स हैं आपके MCA 21 के, वो सर्विसेज थी जो MCA दे रहा है। ये और भी MCA की सर्विसेज हैं। हम जैसे जैसे चैप्टर्स में आगे बढ़ेंगे, कंपनीज का इनकॉर्पोरेशन वगैरह करना सीखेंगे, ये सारे वर्ड्स से मैं आपको लाइक ना कनेक्ट कराऊंगी। अभी तो ये वर्ड आपको ऐसे लग रहे होंगे, LLP के सर्विसेज, इंडेक्स मेंटेन करना है, क्या पता नहीं मैम समझ नहीं आ रहा। ये हम इवेंचुअली करेंगे MCA की सर्विसेज अलग अलग चैप्टर्स में, लाइक चैप्टर वाइज ये चेंज होगा। इनफैक्ट LLP की सर्विस तो मैं company law में भी नहीं पढ़ाऊंगी, सेटिंग अप में पढ़ाऊंगी आपको, ठीक है। सो इसको आप रीड कर सकते हैं, ये सारे वही चल रहे हैं, ठीक है। अब कुछ कुछ वर्ड्स सुन लीजिए मेरे संग जो इंपॉर्टेंट है। ई स्क्रूटनी, ठीक है। ई स्क्रूटनी का मतलब है बेसिकली जो फॉर्म्स कंपनीज फाइल करती हैं ROC पे, ठीक है, उसको एक प्रोसेस होता है which is called as STP, straight through process, ठीक है। उसके थ्रू एक बार इन डेप्थ स्क्रूटनी चेकिंग कर लिया जाता है कि आपने सही से सारे डिटेल्स भरे हैं या नहीं भरे हैं। तो वो एक प्रोसेस है आजकल ऑनलाइन चेक करने का। ई एडजुडिकेशन, एडजुडिकेट करना बेसिकली मतलब हुआ किसी तरीके से आपका कंपनीज के जो प्रोविजंस, जो कंप्लायंसेस पूरे नहीं हुए हैं उनको पूरा करवाया जाए, और अगर कुछ मैटर हो जाए तो उसको रीजनल डायरेक्टर पर्सनल लेवल पे चेक कर सके कहीं ना कहीं आपके संग। ई कंसल्टेशन, I think आप समझते हैं, आपको ऑनलाइन कंसल्टेंसी आजकल मिल जाती है कहीं ना कहीं, ठीक है, online consultancy. Compliance management system, compliance word का मतलब है जो भी रूल्स आपके ऊपर एप्लीकेबल है, फिर से जो भी रूल्स आपके ऊपर एप्लीकेबल हैं आप उन्हें फॉलो कर रहे हो या नहीं, इस चीज का पूरा का मैनेजमेंट सिस्टम चेक करना ऑनलाइन कि हमारे सारी चीजें टिक हैं या नहीं है, ठीक है। प्री रिक्विजिट्स क्या क्या हैं ई फाइलिंग करने के लिए? मैंने आपसे कहा था आईडी पासवर्ड तो बनाना ही है, आपको डीएससी भी चाहिए, that's digital signature certificate. Pen drive जैसा लगता है, आजकल आपके सिग्नेचर ऑनलाइन होते हैं अवेलेबल, आप उसको जनरेट करते हो, बनवाते हो डीएससी ऑफिसेज से, एंड वो अटैच करना फॉर्म्स में जरूरी है। प्रोफेशनल्स के लिए तो बिल्कुल मैंडेटरी है, कंपनी के डायरेक्टर्स वगैरह को भी ये डीएससी चाहिए होता है, ठीक है। अगर आप कभी किसी सीए के ऑफिस गए हो तो उनके यहाँ अक्सर एक ऐसे टोकरी सी रखी रहती है जिसमें भतेरे डीएससी पड़े हुए होते हैं। आप कहते हो ये किसकी पेन ड्राइव्स हैं? ये पेन ड्राइव्स नहीं, डीएससी होते हैं अलग अलग लोगों के, जो आपको फॉर्म्स में अटैच करने पड़ते हैं। So there is an ID and there is a password. आप जैसे ही अपने लैपटॉप या सिस्टम में लगाते हो पेन ड्राइव, तो उसमें वो जनरेट हो जाता है एंड उसमें आप अपना पासवर्ड वगैरह डाल के उसे फिट कर सकते हो। तो हाथ से साइन मत करने लगना स्क्रीन पे, ठीक है, ओके। एंड ये इश्यू हो जाता है, दो टाइप के क्लासेस के होते हैं, क्लास 2 एंड क्लास 3। बस आप इसको इतना ही करिएगा। डिजिटल सिग्नेचर रिक्वायर्ड है आज की डेट में, मैंडेटरी है। हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर चाहिए। सच बताऊं तो इनमें से हार्डवेयर सॉफ्टवेयर मुझे भी बहुत ज्यादा समझ नहीं आता, पहला समझ में आता है। कह रहे हैं कंप्यूटर या लैपटॉप चाहिए, ठीक है भैया। ऑपरेटिंग सिस्टम OS सही होना चाहिए, विंडोज वगैरह पे ये चलता है। लेटेस्ट ब्राउजर चाहिए, गूगल, मोजिला फायरफॉक्स और इन्हीं सब पे चलता है, ठीक है। एडोब रीडर चाहिए हायर वर्जन का। स्कैनर टाइप का चाहिए क्योंकि आप स्कैन करोगे डॉक्यूमेंट्स जो आपके क्लाइंट आपको देके जाएंगे और अपलोड करोगे, तो स्कैनर चाहिए। And Java run time environment चाहिए। मुझे नहीं पता जावा रन टाइम क्या है, परंतु this is again a requirement, ठीक है। मैं डिटेल में नहीं जा रही हूँ, पता है मजाक कर रही हूँ, बट वो चाहिए है आपको, ठीक है। It's a proper system जिसके थ्रू आप काम कर सको, आपका ये सब वेबसाइट वगैरह चल सके, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो सके, ठीक है। सो ये चाहिए आपको हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट्स। ये टॉपिक्स ना काफ़ी सेल्फ बेस्ड स्टडी वाले हैं, कंसेप्ट्स वाले जो हैं वो मैंने आपको बहुत डिटेल में करा दिए हैं। प्री सर्टिफिकेशन चाहिए, आरओसी पे फाइल करने से पहले आपका सिग्नेचर चाहिए, और इसीलिए वो आपको ये सब टॉपिक्स पढ़ा रहे हैं। फीस जाएगी, ऑब्वियस बात है, क्योंकि और ये फॉर्म टू फॉर्म एंड आपके what you call as category wise और स्टेट वाइज अलग अलग होती है फीस, ठीक है। सो ये मैंने आपको एक ब्रीफ दे दिया है एमसीए की वर्किंग पे। आप जरूर से ये एक बार नोट्स पढ़ लीजिएगा। सर्विसेज हम इवेंचुअली जब आगे चैप्टर्स पढ़ेंगे उसमें हम कवर कर लेंगे। मैं आपको यहाँ पे एक मस्त बात और बताना चाहती हूँ, प्लीज जरूर से सुनते हुए जाइएगा। आपका कंपनी लॉ का जो चैप्टर 2 है टाइप्स ऑफ कंपनीज, और सेटिंग अप का जो सेकेंड चैप्टर है टाइप्स ऑफ कंपनीज, मैं ये दोनों टॉपिक्स साथ कराने वाली हूँ because it's all about types of companies. Same questions, similar questions company law में भी आते हैं एंड सेटिंग अप में भी आते हैं, तो मैं आपको वो एक साथ कवरेज करके इकट्ठा प्रैक्टिस दे दूंगी, राइट। मुझे जरूर से बताइएगा क्लास में लास्ट में आपने अगर आखिर तक क्लास देखी है कि यार आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया नहीं आए, शॉर्टकट्स जैसे मैंने आपको बिग शॉर्टकट कराया याद हुआ या नहीं हुआ, केस स्टडीज मजेदार तरीके से समझ में आई या नहीं आई। I really am looking forward to listen from you people. Lots of love to all of you. This is Navni Bhartiya signing off.